बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, this is Atif Ahmad your maths teacher. बच्चों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं 10thclassmaths exercise 2.3। तो बच्चों इस एक्सरसाइज के अंदर जो सबसे मेन कंसेप्ट इस्तेमाल होगा वो होगा sum of the roots and product of the roots. तो एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ बेसिक कंसेप्ट बता दूंगा, ठीक है, और sum of the root, product of the roots के लिए क्या फार्मूले हैं उनको डिराइव करना बताऊंगा, ठीक है, और फिर उन फार्मूलों को इस्तेमाल करते हुए हम एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बच्चों हम बार बार पढ़ चुके हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन के बारे में और हम जानते हैं कि उसकी जो एक, आ, एक जनरल फॉर्म होती है क्वाड्रेटिक इक्वेशन की, वो होती है ए एक्स का square plus b x plus c is equal to zero. इसमें एक्स जो है वो हमारा वेरिएबल है, ए बी सी जो है ये नंबर्स को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, और ए जो है वो इक्वल टू ज़ीरो नहीं होगा, राइट। अच्छा, अब रूट्स ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, हम ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन में नहीं जाते, सिंपल सी बात करते हैं कि भाई कोई भी आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, आप उसको सॉल्व करते हैं तो आपको दो आंसर्स मिलते हैं। वो जो आंसर्स होते हैं वो इस इक्वेशन के रूट्स कहलाते हैं। इसी तरह ये एक जनरल फॉर्म है क्वाड्रेटिक इक्वेशन की, ठीक है। आप इसको सॉल्व करेंगे, सॉल्व करके इसके जो आंसर्स मिलेंगे ना वो ये मिलेंगे, और यही हमारा क्वाड्रेटिक फार्मूला भी होता है, ठीक है। तो ये क्वाड्रेटिक फार्मूला बेसिकली आंसर होता है इस general form of quadratic equation का, तो हम इसको इसके रूट्स भी कहते हैं, ठीक है। अच्छा, ओके, तो बच्चों इसको आप देख सकते हैं कि माइनस बी उसके बाद प्लस माइनस लिखा हुआ है, ये दो रूट्स हैं, एक प्लस साइन के साथ और एक माइनस साइन के साथ। ये दो रूट्स हैं किसके, इस general form of quadratic equation के। हम सपोज कर लेते हैं कि एक रूट जो है उसको नाम दे दिया अल्फा का और दूसरे को सपोज कर लेते हैं हम बीटा के इक्वल, ठीक है। दो नाम दे दिया हमने इसको, सही है। अब ये ज़रूरी नहीं है कि आप इसको अल्फ़ा कहेंगे हर बार, आप हो सकता है इसको अल्फ़ा कह दें, कोई इशू नहीं है। एक अल्फ़ा कहें, एक को आप बीटा कह लें, दो आपने नाम दे दिए रूट्स को। Is it clear? Okay. अब सम ऑफ द रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स के वो फार्मूले जो यहाँ पर आपने इस्तेमाल करने हैं, ये किस तरह से आए, कहाँ से आए ये फार्मूले, अब मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ, ठीक है। बच्चों आप जानते हैं अच्छे तरीके से कि सम का मतलब क्या होता है, ऐड करना, प्लस करना, सम ऑफ द रूट्स, ठीक है। तो ये जो हमारे पास एक स्टैंडर्ड फॉर्म, जो एक जनरल फॉर्म कह लें, उसके रूट्स थे हमारे पास ये दोनों, है ना। तो सम ऑफ द रूट्स का फॉर्मूला बनाने के लिए इन दोनों रूट्स को आप क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। एक को हमने अल्फा कहा था, दूसरे को हमने बीटा सपोज किया था। अब अल्फा प्लस बीटा करके आप इन दोनों को ऐड करें, सही है। सम एस जो है वो बेसिकली सम को रिप्रेजेंट कर रहा है और वो इक्वल होगा अल्फा प्लस बीटा, ठीक है। अल्फा प्लस बीटा दोनों रूट्स का सम, इसीलिए हम इसको सम ऑफ द रूट्स कहते हैं। अब इसमें पहला रूट की वैल्यू प्लस ये दूसरे रूट की वैल्यू पुट कर दी जाए, आप देख सकते हैं ये फ्रैक्शन की फॉर्म है, ये भी फ्रैक्शन है और बीच में क्या लिखा हुआ, प्लस लिखा हुआ है। तो जब भी फ्रैक्शन होती है आपके पास और तो आप क्या करते हैं, एलसीएम लेते हैं। इन दोनों का डिनोमिनेटर है सेम टू ए टू ए, हमने ए की लाइन बना दी और नीचे टू ए लिख दिया। जब भी ऐसा हम करते हैं जब हमारे पास दोनों तरफ या इधर भी डिनोमिनेटर और इधर भी डिनोमिनेटर सेम होता है। अब ऊपर की चीज़ें वैसे की वैसी आपने लिख दी, ये भी वैसे लिख दिया और इसको भी आपने उठा के वैसे ही लिख दिया। अब क्या होगा, ये माइनस बी है और ये भी minus B, minus B and minus B बन गया हमारे पास माइनस टू बी। और ये देखिए प्लस का square root of minus four A C और माइनस का square root of B square minus four A C, यानी ये दोनों एक जैसे हैं, एक पॉजिटिव साइन के साथ और एक नेगेटिव साइन के साथ, तो ये दोनों कैंसिल हो जाते हैं, सिर्फ minus two, minus two B बचेगा हमारे पास ये वाला। तो नीचे क्या लिखा हुआ टू ए, अब टू टू से कट जाएगा तो ऊपर रह गया बी माइनस का और नीचे रह गया ए। इस तरह से हमने कहा कि अल्फा प्लस बीटा जो है वो इक्वल होता है माइनस बी ओवर ए। तो ये जो फार्मूला आप इस्तेमाल करेंगे वो बेसिकली इस तरह से आपको मिला। समटाइम आपसे कहा जा सकता है ना कि आप इस फार्मूले को ड्राइव करके बताएं, ओके। तो इस तरह से आप ये फार्मूला ड्राइव कर सकते हैं, alpha plus beta is equal to minus B over A. सही है बच्चों। इसी तरह से जब हम बात करते हैं प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स की, ठीक है, तो प्रोडक्ट लफ्ज़ का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन। तो दोनों रूट्स को, ये जो आपके पास अल्फा और बीटा आए हैं, दोनों को आप मल्टीप्लाई कर देंगे। प्रोडक्ट के लिए हम जो है वो पी का लेटर इस्तेमाल करते हैं, P is equal to alpha multiply by beta. अब यहाँ पर अल्फा की वैल्यू पुट कीजिए, यहाँ पर बीटा की वैल्यू पुट कीजिए, ठीक है। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करें। अब दोनों का डिनोमिनेटर टू ए और टू ए है, पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लो, ऐसे एक लाइन लगा के two into two four, A into A A square. अब ऊपर का पोर्शन देखो, एक ये ब्रैकेट और एक ये ब्रैकेट, इनमें सिमिलैरिटीज पहले देखो। यहाँ पर माइनस बी लिखा हुआ है, यहाँ पर बी माइनस बी लिखा हुआ है, यहाँ पर square root of B square minus four A C है, यहाँ पर भी square root of B square minus four A C है, लेकिन इसमें सेंटर में प्लस लिखा हुआ है और इसके सेंटर में क्या लिखा हुआ है, माइनस लिखा हुआ है। यानी ये हमारे पास कुछ इस तरह की सिचुएशन बन रही है। अगर मैं यहाँ पर फार्मूला मेंशन करूँ, A minus B into A plus B is equals to A square minus B square, ठीक है, ये वाले फार्मूले की सिचुएशन बन रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ए, ये भी ए, ये बी और ये भी बी, ठीक है, दोनों ब्रैकेट्स मल्टीप्लाई भी हो रही हैं, लेकिन एक में माइनस है और एक में प्लस है। तो फर्स्ट पार्ट का स्क्वायर माइनस सेकंड पार्ट का स्क्वायर, ये फार्मूला आप अच्छे से जानते हैं, क्लास नाइन्थ के अंदर भी आपने काफ़ी इसका इस्तेमाल किया था। ये फार्मूला जो है वो हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंगली आप देख सकते हैं कि ये माइनस बी और माइनस बी हमारा पहला पार्ट है और ये स्क्वायर रूट और ये स्क्वायर रूट हमारा दूसरा पार्ट है। इसके सेंटर में प्लस है, इसके सेंटर में माइनस है और ये दोनों मल्टीप्लाई भी हो रहे हैं। तो फर्स्ट पार्ट का स्क्वायर माइनस सेकंड पार्ट का स्क्वायर। अब यहाँ पर नेगेटिव नंबर का स्क्वायर जो है वो हमेशा पॉजिटिव होता है, याद रहे आपको। तो माइनस बी का स्क्वायर क्या हो जाएगा, प्लस का बी स्क्वायर।
राइट। ये स्क्वायर जो है वो इस इनसाइड स्क्वायर रूट से कट जाएगा। अब ये ब्रैकेट के बाहर लिखा हुआ है minus, minus into b square minus b square minus into minus four A C plus का फोर ए सी बन जाएगा। अब b square minus b square आपस में कट जाते हैं, तो ये आ गया जी four A C divided by four A square, four A C divided by four A square यहाँ पर लिख लो। अब फोर फोर से चला जाएगा, ऊपर ए है नीचे ए का स्क्वायर है, तो एक ए ऊपर से और एक नीचे से कट जाएगा, तो हमारे पास बच जाएगा सी ओवर ए। इस तरह से हम कह सकते हैं कि अल्फा इंटू बीटा हमारे पास इक्वल होता है सी ओवर ए के। तो ये आपने फार्मूला बना दिया कि प्रोडक्ट ऑफ द रूट जो है वो हमारे पास सी ओवर ए के इक्वल होती है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ से दो फार्मूले हमने ड्राइव कर लिए, एक alpha plus beta is equal to minus b over a और दूसरा alpha into beta is equal to c over a. ये आ गया हमारे पास रिलेशन। अब इनको इस्तेमाल करते हुए हमने एक्सरसाइज के जो क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करना है। Question number 1 पार्ट नंबर 1 पे आ जाए। अब ये रहा हमारा question number 1 और उसका पार्ट 1 ये है। मैं यहाँ पे इसको लिख लेता हूँ दोबारा से। अब मेरे पास इसकी स्टेटमेंट है एक्स का square minus five x plus three is equal to zero. ठीक है, तो आपने क्या फाइंड करना है जी, sum of the roots and product of the roots find करना है। ठीक है, ये फार्मूले हमारे पास मेंशन है। सम ऑफ द रूट्स के लिए माइनस बी ओवर ए का फार्मूला है और प्रोडक्ट ऑफ द रूट के लिए सी ओवर ए का फार्मूला है। इसका मतलब कि अगर हमने सम या प्रोडक्ट निकालना है तो उससे पहले हमें ए बी सी की वैल्यूज का पता होना चाहिए। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, इसको कंपेयर करते हैं जी, जो standard form of quadratic equation होती है, यानी ए एक्स का square plus b x plus c is equal to zero. Direct भी करना चाहते हैं आप डायरेक्टली कर सकते हैं। ठीक है, ये रेफरेंस दे दें आप फार्मूले का। ठीक है, और उसके बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इसका कोई कोफिशिएंट नहीं, तो मतलब यहाँ पर 1 होगा। सो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, यहाँ 1 आ जाएगी, और बी की वैल्यू क्या आ जाएगी, बी की वैल्यू आ जाएगी जी आपके पास माइनस का 5, और सी की वैल्यू क्या आ जाएगी, प्लस का 3 आ जाएगी। ठीक है, इस तरह से आपके पास ए बी सी की वैल्यू आ गई। ठीक है, ये देख सकते हैं ए 1 के इक्वल आ रहा है और बी जो है वो माइनस फाइव के इक्वल आ रहा है और 3 जो है वो सी के इक्वल आ रहा है। ठीक है, तो सबसे पहले हम सम का जो है वो फॉर्मूला, सम के लिए हम कहते हैं जी alpha plus beta, alpha plus beta किसके इक्वल होता है, माइनस बी ओवर ए के, राइट। अब यहाँ पर माइनस बी की क्या वैल्यू है, माइनस बी की वैल्यू है माइनस फाइव डिवाइडेड बाय आ गया जी ए, ए की क्या वैल्यू है 1, तो बच्चों ये बन जाएगा आपके पास माइनस इंटू माइनस प्लस, तो प्लस का 5 डिवाइडेड बाय 1, उसको सिंपली हम 5 लिखेंगे तो ये 5 हमारे पास आ गया, इसका सम आ गया। ठीक है, उसके बाद हम बात करेंगे प्रोडक्ट की, तो प्रोडक्ट के लिए क्या करेंगे, alpha into beta is equal to c over a होता है। ठीक है, वो लिखा फार्मूला, तो सी डिवाइडेड बाय ए इसका फार्मूला होता है। आपने इसमें वैल्यूज पुट करनी है, सी की वैल्यू मेरे पास कितनी है जी, 3 है, और ए की वैल्यू कितनी है मेरे पास, 1 है, तो 3 by one is equal to क्या होगा, 3। तो ये मेरे पास इसका सेकंड आंसर आ गया। ठीक है, तो बहुत ही आसान और छोटा सा एक क्वेश्चन है ये।
ओके, अब हम इसके सेकंड पार्ट पे आ जाते हैं। अब सेकंड पार्ट पे हमारे पास जो लिखा हुआ है ये इसका फर्स्ट पार्ट था, अब आ जाए इसके सेकंड पार्ट पे। तो सेकंड पार्ट पे जो लिखा हुआ क्वेश्चन थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस सेवन एक्स और माइनस का eleven is equal to zero, ठीक है। अब अगर आप चाहते हैं तो इस तरह प्रॉपर तरीके से भी इसके साथ कंपेयर करके ए बी सी की वैल्यू निकाल सकते हैं, वरना आप डायरेक्टली भी निकाल सकते हैं। आपको पता होना चाहिए कि एक्स के स्क्वायर के साथ जो कोफिशिएंट होता है वो ए होता है, a is equal to three आ गया। एक्स का जो कोफिशिएंट होता है वो बी होता है, so b is equal to seven आ गया। और जो कांस्टेंट होता है वो आपके पास सी के इक्वल होता है, c is equal to minus का इलेवन, ठीक है, माइनस इलेवन आ गया। अब आपने क्या करना है जी, सम ऑफ द रूट्स निकालना है और प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स निकालना है। तो सम ऑफ द रूट्स के लिए क्या करेंगे, alpha plus beta is equal to होता है हमारे पास माइनस बी ओवर ए, फार्मूला लिखा माइनस बी डिवाइडेड बाय ए। तो आप जरा देखिए बी की क्या वैल्यू है, बी की वैल्यू आपके पास आ गई जी सेवन, तो यहाँ पर सेवन पुट कर दें। और ए की क्या वैल्यू है जी, थ्री वैल्यू है ए की, तो आपके पास बन जाएगा minus seven divided by three, ये आ गया आंसर, ठीक है। इसी तरह से जब हम बात करेंगे प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स की, तो alpha into beta is equal to होता है मेरे पास सी ओवर ए के बराबर। अब यहाँ पर हम इनकी वैल्यूज पुट करेंगे। सी की क्या वैल्यू है, सी की वैल्यू है मेरे पास माइनस का इलेवन, माइनस इलेवन, ठीक है। और ए की क्या वैल्यू है, ए की वैल्यू मेरे पास है थ्री, तो ये बन जाएगा मेरे पास minus eleven divided by three, ये प्रोडक्ट आ गई। पार्ट नंबर थ्री पे आ जाए। अब यहाँ पे जो हमारे पास क्वेश्चन है वो है पी एक्स का square minus Q x plus R is equal to zero, ठीक है। तो आपने ए बी सी की वैल्यू निकालनी है, तो आपको पता है कि जो एक्स के स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है वो ए होता है, so a is equals to P, और एक्स का जो कोफिशिएंट होता है वो बी होता है, so b is equals to minus Q and constant is equal to C, तो सी हमारे पास इस वक्त इक्वल है जी आर के, ठीक है। तो अब हम फार्मूले लगाएंगे सम ऑफ द रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स के लिए। So alpha plus beta sum of the root होता है वो किसके इक्वल होता है जी हमारे पास minus b divided by a के। तो हम क्या करेंगे, माइनस बी की क्या वैल्यू है, बी की वैल्यू है मेरे पास माइनस का क्यू और डिवाइडेड बाय ए की क्या वैल्यू है, ए की वैल्यू मेरे पास पी है। तो ये मुझे आंसर मिलेगा माइनस इंटू माइनस प्लस का क्यू डिवाइडेड बाय पी, ये आ गया आंसर। इसी तरह से अगर मैं प्रोडक्ट ऑफ द रूट की बात करूंगा तो alpha into beta is equal to C divided by a होगा, ठीक है। अब यहाँ पर सी की क्या वैल्यू है, यहाँ पे देख लेते हैं जी, सी की वैल्यू है जी हमारे पास आर के बराबर, ऊपर आ जाएगा आर और नीचे अगर हम देखें तो ए है, ए की क्या वैल्यू है, ए की वैल्यू है हमारे पास पी, तो ये नीचे आ जाएगा पी, ये बन जाएगा मेरे पास आर डिवाइडेड बाय पी, ये आ गई प्रोडक्ट। फिर हम बढ़ते हैं जी क्वेश्चन नंबर फोर की जानिब, और क्वेश्चन नंबर फोर में हमें जो स्टेटमेंट लिखी है मैं यहाँ पर लिख देता हूँ पहले। ये आ गया पार्ट नंबर फोर इसका, a plus b x square, a plus b एक्स का स्क्वायर हो गया और minus a x plus b minus a x plus b is equals to zero आ गया, राइट। अब देखिए यहाँ पर मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो एक्स के स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है यानी इसका जो कोफिशिएंट होता है वो आपके पास ए होता है। अब ऑलरेडी इसके अंदर ए बी सी इस्तेमाल हो रहा है, इसलिए मैं यहाँ पर अब इसको कैपिटल ए से डिनोट करूंगा। तो capital A is equals to क्या हो जाएगा आपके पास, ए प्लस बी के इक्वल, ठीक है। और इसी तरह से जो एक्स का कोफिशिएंट होता है वो आपके पास क्या होता है, वो बी होता है, सही है। तो इसको मैं कैपिटल बी से डिनोट करूंगा, b is equals to minus a, right. और इसी तरह से फिर जो कांस्टेंट होता है वो आपके पास सी होता है, तो मैं कैपिटल सी से इसको डिनोट करूंगा which is equals to b, right. तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या होता है ए, एक्स का कोफिशिएंट क्या होता है बी, और जो कांस्टेंट होता है वो क्या होता है सी होता है। तो इसमें क्योंकि ऑलरेडी ए बी सी आ रहे थे इस वजह से मैंने इसको कैपिटल ए, कैपिटल बी और कैपिटल सी से रिप्रेजेंट कर दिया। तो इसी रिस्पेक्ट से हम फार्मूले में भी थोड़ी सी मॉडिफिकेशन करेंगे। जब हमने सम ऑफ द रूट्स निकालना यानी अल्फा प्लस बीटा, तो माइनस बी ओवर ए की बजाय हम क्या लिखेंगे, कैपिटल बी लिख देंगे। चलिए ऐसे ही कर देता हूँ, minus b divided by a, ठीक है, minus b divided by a. तो अब माइनस बी की क्या वैल्यू है जी, यहाँ पर माइनस ऐसे लिखा, बी की वैल्यू माइनस ए, तो यहाँ पर माइनस ए लिख दीजिए। और इसी तरह से जब नीचे लिखेंगे वैल्यू हम ए की, तो ए की वैल्यू आएगी मेरे पास ए प्लस बी ऐसे, ठीक है। तो ये मेरे पास क्या रिलेशन आएगा जी, a divided by a plus b, that is the sum of the root, ठीक है। और फिर जब हम बात करेंगे प्रोडक्ट ऑफ द रूट की, तो alpha into beta is equals to होता है जी minus, sorry c over a होता है, तो capital C divided by capital A लिखेंगे। वजह मैंने बता दी क्यों लिखेंगे, ओके। तो अब यहाँ सी की क्या वैल्यू है, सी की वैल्यू है हमारे पास ये स्मॉल बी, ठीक है, और ए की क्या वैल्यू है, ए की वैल्यू है जी ए प्लस बी, यहाँ ब्रैकेट में लिख दें जी ए प्लस बी, दोनों की वैल्यूज पुट कर दी, तो ये आ गया जी हमारे पास b divided by a plus b, ये आ गया product of the root. Question number 5 पर आ जाते हैं। इसकी जो क्वेश्चन दिया गया वो क्या है, L plus M into x का स्क्वायर आ जाएगा और uh, फिर plus m plus n into x आ जाएगा और प्लस का n minus l is equal to zero. इसको भी चाहें तो ब्रैकेट में कर लें आप, ठीक है, ओके जी। तो अब सबसे पहले हमने इस सम और प्रोडक्ट निकालने के लिए ए बी की और सी की वैल्यू निकालनी है। आप जानते हैं कि एक्स के साथ एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट होता है वो क्या होता है आपके पास ए, ठीक है। So a is equals to l plus m, bracket में कर लेते हैं इसको ऐसे। और इसी तरह से जो एक्स का कोफिशिएंट होता है यानी उसके साथ जो मल्टीप्लाई हो रहा होता है वो हमारा बी होता है, तो बी इज इक्वल टू आ गया जी एम प्लस एन। और जो अकेला होता है हमारा यानी विदाउट वेरिएबल एक्स हमारा वेरिएबल उसके बिना जो है ये सारे का सारा कांस्टेंट कहलाता है। So c is a constant, एन माइनस एल आ गया, राइट। अब जब हम बात करते हैं जी सम ऑफ द रूट्स की, तो अल्फा प्लस बीटा लिखोगे, alpha plus beta is equals to minus B over A इसका फार्मूला होता है। तो इसी के अकॉर्डिंगली आप यहाँ पे माइनस लगाइए, तो बीटा की, अब बी की क्या वैल्यू है, सॉरी बी की वैल्यू है मेरे पास एम प्लस एन, राइट। और जो बी ओवर ए है तो ए की क्या वैल्यू है, एल प्लस एम। तो ये आ गया मेरे पास इसकी सम का रिलेशन, ठीक है। और इसी तरह जब मैं बात करूंगा इसकी प्रोडक्ट की, तो alpha into beta is equal to C over A होता है। और तो मैं यहाँ पर लिखूंगा सी की क्या वैल्यू है मेरे पास, सी की value N minus L, N minus L, और ए की क्या वैल्यू है, एल प्लस एम। तो इस तरह से मुझे इसका रिलेशन प्रोडक्ट का और सम का दोनों का मिल जाता है। बहुत ही आसान और सिंपल सा क्वेश्चन है। इसी तरह से जब मैं बात करूंगा क्वेश्चन नंबर 5 की, सॉरी 6 की, तो क्वेश्चन नंबर 6 में देखिए यहाँ पर, आ, यहाँ पर मैं सॉल्व कर देता हूँ क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 में लिखा गया है जी सेवन एक्स का square minus five m x plus nine n is equal to zero है। तो सबसे पहले हम ए बी सी की वैल्यू निकालेंगे। हम जानते हैं एक्स के स्क्वायर के साथ जो मल्टीप्लाई हो रहा होता है, यानी एक्स के स्क्वायर का कोफिशिएंट वो ए होता है, a is equal to seven. फिर एक्स का जो कोफिशिएंट होता है, यानी एक्स के साथ जो मल्टीप्लाई हो रहा होता है उसको हम बोलते हैं, ये हमारा बी है। So b is equal to minus five m. देखो एक्स के साथ 5 भी मल्टीप्लाई हो रहा है, एम भी मल्टीप्लाई हो रहा है, इसलिए ये पूरे का पूरा हमारा बी होगा। So b is equal to minus five m, right, okay. इसी तरह से जो हमारे पास विदाउट एक्स होगा, यानी ये पूरी की पूरी टर्म कांस्टेंट ट्रीट होगी, कांस्टेंट को हम सी कहते हैं, नाइन एन, ओके। तो अब हम आ, क्या करेंगे जी, इसके सम और प्रोडक्ट का फार्मूला लगाना है। तो आप जानते हैं sum of the roots alpha plus beta से रिप्रेजेंट करते हैं, माइनस बी ओवर ए होता है। तो क्या वैल्यू है जी हमारे पास बी की, बी की वैल्यू है हमारे पास माइनस फाइव, तो minus into minus five m आ जाएगा, डिवाइडेड बाय ए क्या है, सेवन है ऐसे। तो माइनस इंटू माइनस क्या हो जाएगा, प्लस का, प्लस का five m divided by seven आ गया। तो ये आ गया जी हमारे पास इसका सम का रिलेशन। इसी तरह से जब हम बात करेंगे प्रोडक्ट की, तो alpha into beta is equal to C over A होता है, सी ओवर ए। तो सी की क्या वैल्यू है मेरे पास, सी की वैल्यू है जी मेरे पास नाइन एन, नाइन एन और डिवाइडेड बाय ए की क्या वैल्यू है मेरे पास सेवन है, तो नाइन एन बाय सेवन ये मेरे पास बन गया जी nine n divided by seven, that is the product of the root, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाए। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर 2 में कहा जा रहा है फाइंड द वैल्यू ऑफ के, के की वैल्यू फाइंड करें। दो पार्ट हैं इसके, अभी हम पार्ट 1 पे जा रहे हैं। If sum of roots of this equation is twice the product of the root. अब यहां पे देखो के की वैल्यू हमें फाइंड करनी है और के इस इक्वेशन में पाया जा रहा है और इस इक्वेशन के बारे में वो आपको एक इंफॉर्मेशन दे रहा है। वो क्या इंफॉर्मेशन दे रहा है, उसी इंफॉर्मेशन को इस्तेमाल करते हुए आपने के की वैल्यू निकालनी है। वो इंफॉर्मेशन ये दे रहा है कि इस इक्वेशन के जो रूट्स है ना उसका सम वो बराबर है ट्वाइस द प्रोडक्ट, यानी प्रोडक्ट का दो गुना। अब इसी स्टेटमेंट से ना आप यहाँ पर एक स्टेटमेंट लिख दिए शॉर्ट करके, फिर उसकी हेल्प से हम इसको सॉल्व करेंगे। क्या कह रहे हैं, सम ऑफ द रूट्स, तो यहाँ लिख लो पहले sum of roots, sum of roots, ठीक है। Sum of the roots of this equation is, इसकी जगह पे आप लगाएंगे इक्वल, ठीक है। ट्वाइस, ट्वाइस कहते हैं दो गुना, तो यहाँ लिख दीजिए टू, किसका दो गुना, प्रोडक्ट ऑफ द रूट, तो यहाँ लिखिए product of root, product of roots, ठीक है। तो इस तरह से आपने ये एक स्टेटमेंट जो है वो इससे एक शॉर्ट करके यहाँ पे लिख ली। इसी इंफॉर्मेशन को इस्तेमाल करते हुए हमने के की वैल्यू फाइंड करनी है। अब सबसे पहले हम वो इक्वेशन यहाँ पे लिख लेते हैं जो हमें दी गई है, टू के एक्स का square minus three x plus four k is equal to zero आ गया। बात समझ गए? ओके, अब क्या करना है जी, आपने इस इक्वेशन में से ए बी सी की वैल्यू निकालनी है। मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि हमारे पास जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है वो क्या होता है, वो ए होता है। तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है, टू के, इस मीन ए के ए की वैल्यू क्या होगी जी, टू के होगी, ठीक है। और एक्स का जो कोफिशिएंट होता है वो बी होता है, तो बी इज इक्वल टू क्या हो गया, माइनस का थ्री हो गया। और जो विदाउट एक्स है यानी कांस्टेंट है उसको आप सी से रिप्रेजेंट करेंगे, so c is equal to four k. इस तरह से आपके पास ए बी और सी की वैल्यूज यहाँ पर आ गई, ठीक है। और आपको जो इन्फॉर्मेशन दी जा रही है वो क्या दी जा रही है, sum of the roots is equal to two time the product of the root, यही इन्फॉर्मेशन दी जा रही है। अच्छा, तो इसको इस्तेमाल करते हुए हम यहाँ पर लिख देंगे सम ऑफ द रूट्स कहते हैं जी अल्फा प्लस बीटा, ठीक है। अब यहाँ पे लिख सकते हैं according to, according to question, ठीक है। तो क्वेश्चन के मुताबिक आप लिख देंगे जी सम ऑफ द रूट्स यानी alpha plus beta is equal to twice का मतलब होता है टू टाइम प्रोडक्ट, प्रोडक्ट क्या होती है अल्फा इंटू बीटा, समझ गए? ओके जी। अब देखो अल्फा प्लस बीटा का क्या फार्मूला होता है, वो आपके पास लिखा हुआ है माइनस बी ओवर ए, यहाँ पर लिख दो minus b divided by a, ऐसे लिख दिया आपने, ठीक है। इधर टू आपने लिख दिया। अब अल्फा इंटू बीटा का क्या फार्मूला होता है, सी ओवर ए, इधर लिख दो सी डिवाइडेड बाई इधर लिख दो ए, ठीक है। अच्छा, अब देखो इधर भी ए है इधर भी ए है, दोनों तरफ से है, आप डायरेक्ट भी कैंसिल कर सकते हैं, वरना आप ये भी कर सकते हैं कि इधर ए डिवाइड हो रहा है, इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ए ए से कट जाएगा। आपके पास क्या बचेगा जी, माइनस का b is equal to two time c, ठीक है। मैं ऐसा कर देता हूँ, दोनों तरफ से ए ए को मैं कैंसिल कर देता हूँ। मैं फिर से बता रहा हूँ, अगर आपको ये स्टेप समझ में नहीं आया तो आप ये कर लीजिए, ए यहाँ पर डिवाइड हो रहा है, इक्वल से उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ए ए से कट जाएगा। इस तरह आपके पास आएगा relation minus b is equal to two c. अब वैल्यूज पुट करें, ठीक है। तो यहाँ पर बी की क्या वैल्यू है, बी की वैल्यू है जी माइनस का थ्री, तो यहाँ पर पुट कर देते हैं, पुट वैल्यूज लिखो, पुट वैल्यूज, ठीक है। तो माइनस, अब बी की क्या वैल्यू है, बी की वैल्यू हमारे पास माइनस का थ्री है, ठीक, is equal to 2 times c। C की क्या वैल्यू है, सी की वैल्यू है जी हमारे पास फोर के, यहाँ पे लिख दीजिए फोर के ऐसे, तो माइनस इंटू माइनस हो जाएगा प्लस, ठीक है, और टू इंटू फोर कितना होता है एट, एट के, तो पता चला कि के की वैल्यू क्या है आपके पास थ्री डिवाइडेड बाय एट, ये आ गया जी आपके पास के का आंसर, ठीक है। तो बहुत ही आसान और सिंपल सा क्वेश्चन था, आपको उस तो खुद बताया कि भाई sum of the roots is equal to twice the product, ठीक है, कि इस इक्वेशन के रूट्स का जो सम है वो दो गुना है, किसका दो गुना है, प्रोडक्ट का। वही स्टेटमेंट आपने यहाँ पे पहले रफली लिख ली, फिर उसको इस तरह से अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन लिख के पहले इक्वेशन लिखो, एबीसी की वैल्यू निकालो, फिर कंडीशन लिखो जो उसने क्वेश्चन में बताई है, उस कंडीशन के मुताबिक वैल्यूज पुट करो। सम कहते हैं अल्फा प्लस बीटा और प्रोडक्ट कहते हैं अल्फा इंटू बीटा, उसके बाद अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू पुट करो वो फार्मूले की हेल्प से, अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू पुट करो। इस तरह बड़ी आसानी के साथ आप वैल्यूज को कैलकुलेट कर सकते हैं। पार्ट नंबर 2 पर आ जाए। अब बच्चों अगेन पार्ट नंबर 2 में हमने क्या करना है, बिल्कुल सेम इसी तरह का प्रोसीजर होगा हमारे पास। हमने के की वैल्यू फाइंड करनी है और वो के इस इक्वेशन में पाया जा रहा है, ठीक है। और इस इक्वेशन के बारे में उसने हमें एक इन्फॉर्मेशन दी है। क्या इन्फॉर्मेशन दी रहे है, कहता है फाइंड करो के की वैल्यू और बता रहा है कि sum of roots of this equation, इस इक्वेशन के रूट्स का sum is equal to three by two time the product. अब यही बात आप यहाँ पे लिखो रफ में, ऐसे अलग से स्टेटमेंट को शार्ट करके, sum of the roots, sum of roots is equal to three by two time, वो खुद बता रहा है थ्री बाई टू टाइम, ये जो इज है ना, इज, इज की जगह पे आप इक्वल लगाएंगे, three by two time the product of the roots, यहाँ पे देखो प्रोडक्ट ऑफ रूट ऑफ रूट्स, ठीक है। अच्छा, अब हम पहले वो इक्वेशन लिखते हैं। आ, ये है वो इक्वेशन एक्स का स्क्वायर, ये आपने रफ वर्क में लिख लिया है, बेशक यहाँ पर भी लिख सकते हैं, मैंने समझाने के लिए पहले अलग से बना के लिखा क्योंकि इसको हम इस्तेमाल करेंगे। एक्स स्क्वायर और प्लस का थ्री के माइनस का सेवन एक्स आ जाएगा, प्लस का five k is equal to zero आ गया, ठीक है, ओके। तो अब हमने सबसे पहले ए बी सी की वैल्यू निकालनी क्योंकि वो वैल्यूज इसके अंदर इस्तेमाल होती हैं। तो आपको बता चुका हूँ कि एक्स के, अ, स्क्वायर के साथ जो भी चीज़ लिखी होती है वो आपका ए होता है, कुछ भी नहीं लिखा है तो मतलब यहाँ पर 1 होगा, ठीक है। सो ए की वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी 1, ठीक हो गया। और एक्स का जो भी मल्टीपल होता है, यानी जो भी उसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, जो भी इसका कोफिशिएंट है वो आपके पास बी होगा। So b is equals to three k minus का सेवन आ जाएगा। और इसी तरह से जो आपके पास कांस्टेंट होता है, यानी विदाउट एक्स होगा वो कांस्टेंट, उसको सी से रिप्रेजेंट करेंगे, c is equals to five k आ गया, राइट। अच्छा, अब उसने क्या आपको कंडीशन दी है, उसने कहा sum of roots of this equation is three by two time the product. तो सम अब आप यहाँ लिख देंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन के मुताबिक सम ऑफ द रूट्स यानी alpha plus beta, alpha plus beta, ठीक है, और वो इक्वल होगा किसके इक्वल होगा जी, थ्री बाय टू टाइम यानी three by two multiply by product. Product क्या होती है, अल्फा इंटू बीटा, ये आ गया। अब क्वेश्चन के मुताबिक आपने उसको ये बताया, आपने वैसे लिख लिया। अब मुझे बताओ अल्फा प्लस बीटा का फॉर्मूला क्या होता है, वो टॉप पे लिखा हुआ minus b over a, minus b divided by a, ये आ गया अल्फा इंटू बीटा का, अल्फा प्लस बीटा का फॉर्मूला। ये आ गया जी थ्री बाय टू, उसी तरह से अल्फा इंटू बीटा किसके इक्वल है जी, सी ओवर ए के, सी डिवाइडेड बाय ए का, ऐसे आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर भी ऐसे ही देख सकते हैं आप, इधर भी ए है, इधर भी ए है, या तो इधर से ए जो डिवाइड हो रहा है उधर जाके मल्टीप्लाई कर दो तो वो ए ए से कट जाएगा, वरना आप डायरेक्टली भी दोनों तरफ काट सकते हैं। इधर भी डिनोमिनेटर में ए मौजूद है, इधर भी डिनोमिनेटर में ए मौजूद है, दोनों तरफ से कैंसिल हो गया, ठीक है। अच्छा, अब ये टू इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, माइनस टू बी लिख दूंगा मैं इसको, और ये हो जाएगा जी हमारे पास थ्री सी। फिर से देख लो, ये टू डिवाइड हो रहा था ना ताकि फ्रैक्शन खत्म हो जाए, इधर ले आया तो माइनस टू बी, इससे मल्टीप्लाई हो गया माइनस बी से माइनस टू बी हो गया, और ये जो थ्री था इस सी से मल्टीप्लाई हो गया आपके पास थ्री सी आ गया। ये सिंपल रिलेशन बन गया। अब जो बी और सी की वैल्यूज़ हैं वो अपने निकाल के यहाँ रखी हैं, यहाँ पर पुट कर दीजिए। तो बी की क्या वैल्यू है, बी की वैल्यू मेरे पास ये गिवन है, तो मैं यहाँ लिखूंगा बी की वैल्यू माइनस टू उसी तरह से आएगा, और बी की वैल्यू आ जाएगी जी मेरे पास थ्री के माइनस सेवन, थ्री के माइनस का सेवन, ठीक है। और ये इक्वल है जी थ्री इंटू सी, सी की क्या वैल्यू है जी, फाइव के है, फाइव के आपने यहाँ पर लिख दिया, राइट। अब माइनस टू इंटू थ्री करेंगे तो क्या आएगा, माइनस का सिक्स के आ गया, minus two into minus seven आ जाएगा प्लस का fourteen is equal to five three the fifteen, और यहाँ पे आ गया के, समझ गए, ओके। अब ये माइनस सिक्स उधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस का फिफ्टीन के और प्लस का सिक्स के आ गया, यहाँ पर क्या रह गया आपके पास, फोर्टीन रह गया, राइट। अच्छा, आप क्या करोगे, फिफ्टीन के और प्लस का ये सिक्स कितना बन जाएगा मेरे पास, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन के आ गया, ठीक है। और ये क्या आ गया मेरे पास, फोर्टीन आ गया। अब ये, अ, क्योंकि के की वैल्यू निकालनी है, ट्वेंटी वन इधर आके डिवाइड हो जाएगा, सो के is equals to fourteen divided by twenty one, right. तो अब कटिंग करें ज़रा, तो सेवन का टेबल जाता है इस पर, सेवन टू द फोर्टीन और सेवन थ्री द आ जाता है आपके पास ट्वेंटी सेवन। तो इस तरह से जो के की वैल्यू आपको मिलेगी, के is equal to two divided by three, ये आ गया आंसर। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाएं। क्वेश्चन नंबर थ्री के बच्चों दो पार्ट हैं, पहले हम पार्ट वन सॉल्व करेंगे। यहाँ पर भी हमें क्या कहा जा रहा है, find the value of के, के की वैल्यू फाइंड करो। अब देखो के इस इक्वेशन के अंदर पाया जा रहा है और उस के की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, ठीक है। अच्छा, साथ में कंडीशन बता रहा है, इफ अगर sum of square of the roots of this equation is 2, अगर इस इक्वेशन के रूट्स के स्क्वायर का सम 2 के बराबर है तो फिर आप के की वैल्यू फाइंड करो। तो क्योंकि यहाँ बात हो रही है इसके रूट्स की, तो सबसे पहले आप लेट करेंगे कि अल्फा और बीटा दो रूट्स हैं इस इक्वेशन के। Let alpha and beta are roots of given equation, ठीक है। और उसके बाद क्या बात हो रही, फिर गौर से पढ़ें, sum of squares of the root है तो स्क्वायर भी लेंगे, square of roots are alpha square and beta square, ठीक है। ये क्या आ गए स्क्वायर्स ऑफ द रूट। मगर वो क्या कह रहा है उसकी स्टेटमेंट की तरह देखो, वो कहता है सम, सम का मतलब होता है ऐड करना, किसको ऐड करना है, sum of squares of root, यानी रूट्स के स्क्वायर का सम, रूट्स के स्क्वायर का सम। अल्फा और बीटा को हमने रूट सपोज किया, alpha square beta square roots के स्क्वायर आ गई। Sum of square of root क्या होगा, alpha square plus beta square, ठीक है। तो यहां पर आप लिखिए सबसे पहले एक statement, according to question, according to question, question के मुताबिक वो क्या कहता है, sum of squares of the roots. तो अब अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर को आप ऐड कर दें, क्योंकि सम का मतलब होता है ऐड करना, alpha square plus beta square, ठीक है। ये बन गया जी sum of square, sum of square of the roots, ठीक है। Sum of square of the roots of this equation is, is की मतलब होता है इक्वल, इक्वल टू 2। ये आ गया हमारे पास स्टेटमेंट। अब हमने के की वैल्यू को फाइंड करना है, बात समझ गए हो? अब किस इक्वेशन के अल्फा बीटा रूट्स हैं, सबसे पहले उस इक्वेशन को यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप लाइन लगा लें कैसे, ये इस तरह से। अब गिवन इक्वेशन क्या आपके पास, गिवन इक्वेशन, गिवन इक्वेशन है जी आपके पास ये वाली, आ, फोर के एक्स का स्क्वायर प्लस थ्री के एक्स और माइनस का एट इज इक्वल टू जीरो। ये आपके पास वो गिवन इक्वेशन है, ठीक है। इसमें से ए बी सी की वैल्यू निकालें सबसे पहले, तो एक्स के स्क्वायर के साथ जो कुछ भी होता है वो ए होता है, so a is equals to four k हो गया, ठीक है। और एक्स के साथ जो कुछ भी होगा वो बी होगा, so b is equal to three k हो गया। और जो कांस्टेंट होता है यानी विदाउट एक्स उसको सी कहते हैं, c is equal to minus का एट हो गया। ये आपके पास आ गई ए बी सी की वैल्यूज, ठीक है बच्चों।
अच्छा, अब हमने क्या करना होता है इस इक्वेशन के अंदर, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया जो सबसे बेसिक कंसेप्ट, जो मेन कंसेप्ट यूज़ करते हैं वो सम ऑफ द रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स के हैं, यानी ये वैल्यूज़ को फार्मूले इस्तेमाल करके हमने वैल्यूज़ को फाइंड करना होता है। मगर यहाँ पर ना तो अल्फा प्लस बीटा की कोई सिचुएशन बन रही है कि हम वैल्यू पुट कर सकें, और ना ही अल्फा इंटू बीटा की कोई वैल्यू, कोई सिचुएशन बन रही है। हमारे पास बस दो वैल्यूज़ हैं, अल्फा प्लस बीटा वाली और अल्फा इंटू बीटा वाली। इसके अलावा कोई और वैल्यू नहीं है जहाँ पर हम ए बी सी की वैल्यू ये पुट कर सकें। सही है ना, सम और प्रोडक्ट, ना ये सम में है ना ये प्रोडक्ट में है। सम तो होना चाहिए अल्फा प्लस बीटा का, ये alpha square plus beta square है। तो अब हमने कोशिश करनी है कि इसको इस फॉर्म से चेंज करके सम और प्रोडक्ट की शक्ल में लेकर आएँ। तो उसके लिए हम एक स्टेप करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। अगर मैं ऐसा कर दूँ, ये अल्फा स्क्वायर, ये प्लस बीटा का स्क्वायर और प्लस का टू अल्फा बीटा खुद से ऐड करूँ तो मैथ मुझे अलाउ करती है, मैं जो चाहूँ ऐड कर सकता हूँ, लेकिन फिर मुझे वहाँ पे सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा। टू अल्फा बीटा फिर मैंने ऐड भी कर दिया, सब्ट्रैक्ट भी कर दिया और इक्वल टू टू। अब इस तरह करने से कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि देखिए ये एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव एक जैसे हैं, कट के वही खत्म हो जाते हैं। लेकिन हमने ख़त्म नहीं करनी, हमने इनकी हेल्प से ये फॉर्म हासिल करनी है। ज़रा एक फार्मूला याद करो, A square plus B square plus two A B, वैसी शेप बन गई इसकी। तो ये पूरे का पूरा जो है ना हमारे पास बन जाता है alpha plus beta whole square का फार्मूला, और ये माइनस उसी तरह से आ गया, ये टू उसी तरह से आ गया, और alpha into beta is equals to two आ गया। ठीक है, अब ज़रा देखो ऐसा हमने क्यों किया, हर स्टेप की रीज़न होती है ना मैथ में। ये देखिए अब ये अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा यानी सम और प्रोडक्ट की सूरत में आ चुका है। अब हम ये फार्मूले इस पे अप्लाई कर सकते हैं। फार्मूले अप्लाई करेंगे तो इसमें ए बी सी की वैल्यूज आएंगी, वो वैल्यूज यहाँ से उठा के हम उसमें पुट करेंगे, तब हमें क्वेश्चन का आंसर मिलेगा। बात समझे हो? ओके, तो देखो ये सारा इसकी पीछे रीज़न जो थी वो ये थी कि ताकि हमारे पास ये सम और प्रोडक्ट में आ जाए। हमें देख के पता चल रहा था ये ए स्क्वायर ये बी स्क्वायर है, अगर साथ में टू ए बी आ गया तो ये होल स्क्वायर का फार्मूला कंप्लीट हो सकता है। ठीक है, तो इस स्क्वायर के अंदर अल्फा प्लस बीटा लिखा हुआ है, यहाँ पर अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू हम यहाँ पर जो है वो पुट कर देते हैं। अब यहाँ पर हम पहले ये फाइंड कर लेते हैं कि ये अल्फा प्लस बीटा यानी जो हमारे पास, अ, सम है वो किसके इक्वल आ रहा है। सम का फार्मूला होता है minus B divided by A, ठीक है, बी डिवाइडेड बाय ए। तो बी डिवाइडेड बाय ए फिर किसके इक्वल होता है, यहाँ पर बी किसके इक्वल है, थ्री के के, माइनस थ्री के, और ए की वैल्यू क्या है, ए की वैल्यू मेरे पास है फोर के, राइट, ये फोर के लिखी हुई है। तो ये यहाँ पर जो के है वो इस के से कट जाएगा, तो आपको वैल्यू क्या मिलेगी, minus three divided by four. इसी तरह से अब हम प्रोडक्ट की बात करेंगे, अल्फा इंटू बीटा हमारे पास बराबर होता है जी सी डिवाइडेड बाय ए के। तो सी की क्या वैल्यू है, सी की वैल्यू है जी हमारे पास यहाँ पर माइनस का एट, तो माइनस एट लिख देंगे, और ए की क्या वैल्यू है, ए की वैल्यू है फोर के, तो यहाँ पर लिख देंगे जी फोर के। अब यहाँ पे टू के टेबल से कटिंग हो सकती है, टू टू द या फोर से भी कटिंग हो सकती है, four one the four, four two the eight, ये बन जाएगा मेरे पास minus two डिवाइडेड बाय के, ये आ गया, ठीक है। ये आगे प्रोडक्ट और ये आगे हमारे पास सम की वैल्यू, ये दोनों वैल्यूज उठा के हम यहाँ पर पुट कर देंगे और हमें के के आंसर मिल जाएंगे। अब अल्फा प्लस बीटा किसके इक्वल आ रहा है जी, अल्फा प्लस बीटा इक्वल आ रहा है माइनस थ्री बाई फोर के। यहाँ लिखते हैं जी minus three divided by four और ये पूरे का पूरा ऐसे स्क्वायर हो गया, ठीक है। और माइनस का two alpha into beta, alpha into beta किसकी इक्वल है जी मेरे पास माइनस टू डिवाइडेड बाय के की वैल्यू आ गई, समझ गए, and that is equal to two आ गया। Is it clear? Okay. अब देखो जी हमारे पास ये थ्री का स्क्वायर क्या होता है, नाइन होता है, और डिवाइडेड बाय फोर का स्क्वायर क्या होता है, सिक्सटीन होता है। माइनस इंटू माइनस प्लस हो गया, टू इंटू टू फोर हो गया, और डिवाइडेड बाय क्या आ जाएगा के, and that is equal to two. Clear हो गया। अच्छा, अब ये के वाली वैल्यू है, ये विदाउट के है, मैं इसको वहाँ ले जाता हूँ, ठीक है। इधर रख लेता हूँ मैं फोर डिवाइडेड बाय के वैसे का वैसा, और two minus nine by sixteen मैं इधर लिख देता हूँ। अब यहाँ पे ये फ्रैक्शन है और साथ में ये नंबर, अ, जो है वो, अ, अ, आपके देख रहे हैं माइनस हो रहे हैं दोनों, तो जिसके नीचे कुछ नहीं होता उसके नीचे वन होता है, आपको पता है। यहाँ पर हम एलसीएम ले लेते हैं। एलसीएम लेने की ट्रिक मैंने आपको बताई है, अगर आपको नहीं लेना आता तो इसको उससे मल्टीप्लाई करो, ये आ जाएगा सिक्सटीन टू द थर्टी टू, बीच में माइनस है तो माइनस लगाओ, वन को उधर मल्टीप्लाई करो, वन इंटू नाइन नाइन आ जाएगा, और नीचे वालों को आपस में मल्टीप्लाई करो, सिक्सटीन इंटू वन सिक्सटीन, ठीक है। तो ये बन जाएगा जी आपके पास four divided by K is equal to this value. अब क्या करेंगे जी, फोर डिवाइडेड बाय के वैसे ही लिखो, और ये क्या आएगा, ये है जी थर्टी टू, थर्टी टू में से हमने निकालने हैं नाइन, तो ये आ जाएगा मेरे पास twenty three divided by sixteen. Is it clear? अच्छा, अब मैं क्या करूंगा, मुझे चाहिए वैल्यू के की, तो मैं यहाँ पे पहले इसको दोबारा लिखता हूँ, four divided by K is equals to twenty three divided by sixteen, right. तो इसको रेसिप्रोकल लेते हैं, के ऊपर चला जाएगा, फोर नीचे आ जाएगा, सिक्सटीन ऊपर चला जाएगा और ट्वेंटी थ्री नीचे आ जाएगा। मुझे सिर्फ के चाहिए, ये फोर यहाँ पर डिवाइड हो रहा है, उधर जाके सिक्सटीन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यह मेरे पास आ जाएगा जी K is equal to sixteen into four होता है सिक्सटी फोर और डिवाइडेड बाय ट्वेंटी थ्री, तो ये आ गई मेरे पास वैल्यू के की। सो K is equal to sixty four divided by three. बात समझ गए? पार्ट नंबर टू पर आ जाएं। अब बच्चों पार्ट नंबर टू बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह अभी आपने पार्ट वन सॉल्व किया, आप देख सकते हैं स्टेटमेंट इसकी सेम टू सेम है। जहां पर टू था, टू की बजाय अब यहाँ पर नंबर क्या सिक्स आ गया, और ये जो इक्वेशन पहले दी गई थी उससे थोड़ी सी चेंज करके हमें दी गई है इक्वेशन, ठीक है। लेकिन प्रोसीजर जो है वो आपके पास सेम टू सेम वही होगा, ठीक है। क्या कहा जा रहा है इसके अंदर कि के की वैल्यू अपने फाइंड करनी है और साथ में एक कंडीशन बजाई जा रही है। ये के कहाँ पे है जी, इस इक्वेशन के अंदर पाया जा रहा है, ठीक है, और इस के की वैल्यू हमने फाइंड करनी है। अब क्या कंडीशन बताई जा रही है, इफ अगर sum of square of the roots of this equation is six, यानी इस इक्वेशन के रूट्स के स्क्वायर का सम अब किसके बराबर है, छः के बराबर है। ठीक है, तो हम सपोज कर लेते हैं let alpha and beta are the roots of the given equation. अब हमारी गिवन इक्वेशन क्या है, ये वाली है। ठीक है, हम ये सपोज कर लेते हैं कि अल्फा एंड बीटा इस इक्वेशन के क्या है, हमारे पास रूट्स हैं। ठीक है, क्योंकि स्क्वायर ऑफ द रूट्स की बात की गई है तो फिर ये भी बता देंगे भाई squares of the roots are alpha square and beta square. तो इनके जो रूट्स के स्क्वायर होंगे वो क्या होंगे, alpha square and beta square. अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, दोबारा से लिखिए according to question, according to question, ठीक है, क्वेश्चन के मुताबिक क्या कहा जा रहा है, सम, किसका sum, square of the roots. ठीक है, तो रूट्स क्या है हमारे पास, अल्फा और बीटा। स्क्वायर ऑफ रूट्स क्या है, अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर। तो sum of square of roots क्या होंगे, सम कहते हैं ऐड करना, अल्फा का स्क्वायर प्लस बीटा का स्क्वायर, ये आ गया sum of square of the roots of this equation is, इसकी जगह हमेशा आप क्या लिखेंगे, इक्वल लिखेंगे, यानी ये इक्वल है, किसके इक्वल है, ये नंबर बताया उसने सिक्स के, यहाँ पर आपने लिख दिया जी सिक्स। ओके, बात समझ गए। अच्छा, ऐसा करने के बाद अब हमने क्या करना है, सबसे पहले वो जो इक्वेशन दी गई है यहाँ पर लाइन लगा के उस इक्वेशन को यहाँ पे आप लिख लें ऐसे। वो इक्वेशन क्या है जी हमारे पास, यहाँ पर लिखेंगे एक्स का स्क्वायर माइनस टू के एक्स और प्लस का टू के plus one is equal to zero. ठीक है, अब यहाँ पर एक्स के स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है, कुछ भी नहीं, तो मतलब यहाँ पर वन होगा। इसका मतलब है कि ए की वैल्यू क्या आ गई, वन आ गई। ठीक है, एक्स का जो भी कोफिशिएंट होता है वो क्या होता है, बी होता है। So B is equal to आ गया मेरे पास माइनस टू के के। ठीक है, और इसी तरह से जो कांस्टेंट होता है यानी विदाउट एक्स वाला, वो ये पूरे का पूरा है, तो इसको हम सी के इक्वल रखेंगे, C is equal to two K plus का वन आ गया। बात समझ आ गई। तो ये आपके पास ए बी और सी की वैल्यूज आ गई, ठीक है ना। अब इस क्वेश्चन के अंदर भी देखें, यहाँ पर अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर आ रहा है। हम सिर्फ और सिर्फ जानते हैं अल्फा, अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा की वैल्यूज को जानते हैं। ठीक है, सम ऑफ द रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स, यही हमने सीखी इस एक्सरसाइज के अंदर। लेकिन यहाँ पर ना तो सम का कोई वैल्यू नजर आ रही, ना ही हमें प्रोडक्ट की वैल्यू आ रही, बल्कि ये एक रूट का स्क्वायर प्लस दूसरे रूट का स्क्वायर है। तो जैसे हमने पहले मॉडिफिकेशन की थी सेम टू सेम उसी तरह से यहाँ पर भी हम मॉडिफिकेशन करेंगे। और यहाँ पर हम क्या करेंगे जी, हम ऐसा कर देते हैं, ये अल्फा का स्क्वायर है प्लस ये बीटा का स्क्वायर है, इसके अंदर टू अल्फा बीटा ऐड भी कर लेंगे और सब्ट्रैक्ट भी कर लेंगे, क्योंकि मैथ्स हमें ये अलाउ करती है अगर आप कोई भी चीज़ ऐड करते हैं फिर उस चीज़ को साथ ही सब्ट्रैक्ट भी करना होता है उसी जगह के ऊपर। ठीक है, इज इक्वल टू सिक्स आ गया, राइट, ओके। तो अब देखिए ऐसा हमने क्यों किया ताकि ये सम और प्रोडक्ट की सूरत में आ जाए। मुझे नज़र आ रहा था ये ए स्क्वायर और बी स्क्वायर, अगर इसके साथ टू ए बी आ जाए किसी तरह से तो फिर ये A plus B whole square का फार्मूला बन सकता है। इसीलिए मैंने टू अल्फा बीटा और टू अल्फा बीटा को एक बार प्लस किया और एक बार माइनस कर दिया, राइट। तो देखिए अगर वैसे भी ये प्लस का ये माइनस का कट के वही चीज़ आपको दोबारा मिलती है, लेकिन आपने काटना नहीं है, इसका फार्मूला कंप्लीट करना। देखो इस तीनों को मिला के ना फार्मूला बन जाएगा A square plus B square plus two A B. तो ये कुछ इस तरह से आ जाएगा, alpha plus beta होल का स्क्वायर बन जाएगा और माइनस का टू अल्फा बीटा यहाँ पर आ जाएगा and that is equal to six आ गया। बात समझ गए? ओके बच्चों, तो देखो अब ये हमारे पास अल्फा प्लस बीटा जो सम है ना, ये सम का फार्मूला हम सम की वैल्यू इससे निकाल के पुट कर सकते हैं, ठीक है। ये अल्फा इंटू बीटा प्रोडक्ट की सूरत में है, तो हम इस इक्वेशन से, इस फार्मूले की हेल्प से ये वैल्यू निकाल के यहाँ पर पुट कर सकते हैं। पहले ऐसी सिचुएशन नहीं थी कि हम वैल्यू पुट कर सकते थे। तो ये जो हमने मॉडिफिकेशन की है थोड़ी सी, वो इस वजह से की है ताकि ये प्रॉपर शेप में आ जाए सम और प्रोडक्ट की, और हम इनकी वैल्यूज निकाल के पुट कर सकें। बात समझ गए हो? ओके, तो अब हमने यहाँ पर जो है वो अल्फा इंटू बीटा और अल्फा प्लस बीटा की वैल्यूज निकालनी है। अल्फा प्लस बीटा किसकी इक्वल होता है जी? Minus B divided by A के इक्वल होता है। अब इसके मुताबिक जो है वो आपको पता होना चाहिए माइनस बी, बी की क्या वैल्यू होगी, माइनस टू के होगी, और ए की क्या वैल्यू होगी मेरे पास वन है। तो पता चला माइनस इंटू माइनस प्लस होता है, तो आंसर आया मेरे पास टू के। Two K is the value of alpha plus beta. Similarly alpha into beta किसके इक्वल होगा जी? सी ओवर ए के, सी डिवाइडेड बाय ए के। तो सी की क्या वैल्यू है? सी की वैल्यू मेरे पास ये दी गई है, two K plus one divided by A की वैल्यू क्या है मेरे पास वन। तो मैं यूं ही लिख दूंगा इसको जी टू के प्लस वन। ओके बच्चों, अब हम यहाँ वैल्यूज पुट करेंगे। ये अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या है जी हमारे पास टू के, तो इसकी जगह पे हम लिखेंगे यहाँ पर टू के। मैं यहाँ लिख देता हूँ जी टू के, उस पूरे का स्केयर आ गया, माइनस आगे लिखा हुआ ये टू, टू लिख लीजिए। अल्फा इंटू बीटा की क्या वैल्यू है? अल्फा इंटू बीटा हमारे पास इक्वल है टू के प्लस वन के, तो यहाँ पर लिख दीजिए जी हम टू के प्लस वन, ठीक है, and that is equal to six. अब ये टू का स्केयर बन जाएगा फोर और के स्केयर एज इट इज रहेगा, और माइनस टू इंटू टू बनेगा माइनस का फोर साथ में के, फिर माइनस टू को प्लस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का टू और इज इक्वल टू आ जाएगा सिक्स, ठीक है। अब इस सिक्स को मैं इधर ले आता हूँ तो इधर आके माइनस हो जाएगा four K square minus four K और माइनस टू और minus six is equal to zero. ये सिक्स इधर आके माइनस हो गया, माइनस टू माइनस सिक्स कितना होता है एट, तो यहाँ लिख देता हूँ जी four, K square minus four K minus eight is equal to zero. अब देखिए फोर, फोर और एट, ये पूरी इक्वेशन को अगर मैं फोर से डिवाइड करूँगा ना, ठीक है, तो ये मेरे पास सिंप्लीफाई हो सकती है, यानी इसको भी मैं फोर से डिवाइड कर देता हूँ। ब्लू से इसलिए बना रहा हूँ ताकि पता चले ये बाद में स्टेप किया है, इसको भी फोर से, इसको भी फोर से, पूरी इक्वेशन को मैंने फोर से डिवाइड कर देना है। तो इस तरह से हमारा टाइम बच जाएगा, एक स्टेप करना नहीं पड़ेगा एक्स्ट्रा। ये फोर फोर से कट जाएगा, बचेगा के का स्क्वायर, ठीक है, और माइनस से ये फोर फोर से कट गया, बचेगा के, और माइनस का ये क्या आ जाएगा plus two is equal to zero by something is zero. तो ये हमारे पास एक इक्वेशन जो है वो सिंपल हो के आ गई है। अब हमने इसको करना है फैक्टराइज, और फैक्टराइज करके हमें के की वैल्यू मिल जाएगी, राइट। अच्छा जी, अब तो अब हम क्या करेंगे जी, आप ये एक नंबर लिखा हुआ है, ये है जी टू, तो आप ऐसे फैक्टर बनाएं टू के जिनको मल्टीप्लाई करें तो टू आए, उनको ऐड करें तो आपके पास माइनस वन आए, अब माइनस वन के या वन, वन के आए, ठीक है। तो देखो रफ वर्क मैं आपको बता देता हूँ, 2 इंटू वन, यही हमारे पास दो पॉसिबल फैक्टर्स हैं 2 के, इसके अलावा और कोई नहीं है। अब अगर मैं माइनस का 2 रखूं और प्लस का 1 रखूं, इनको मल्टीप्लाई करने से मुझे क्या मिल जाएगा, माइनस का 2 मिलेगा, ठीक है। ये रफ वर्क है, ठीक है, रफ वर्क, राइट। और अगर मैं इनको ऐड करूं, माइनस का 2 प्लस प्लस का 1, तो मुझे क्या मिलेगा, माइनस का 1 मिलेगा, ठीक है। तो इन नंबर्स को मल्टीप्लाई करने से माइनस टू मिलता है और ऐड करने से माइनस वन मिलेगा, इसलिए ये माइनस का 2 और प्लस का 1, ये हमारे पास दो नंबर है जिसके साथ हम इसकी मिड टर्म ब्रेक करेंगे। सो के स्क्वायर और यहाँ पर आएगा जी माइनस टू के, उसके बाद प्लस वन के लिख लें या सिंपली के लिख लें, बात एक ही है, और ये माइनस का 2 उसी तरह से इक्वल टू 0। एक ये पेयर बन जाएगा और एक ये पेयर बन जाएगा। इसमें से क्या कॉमन आता है जी, के कॉमन आता है, तो आ जाएगा के माइनस टू, ठीक है। अब इसमें से कुछ ऐसा कॉमन लें कि जैसी ये ब्रैकेट बची है वैसे ही बचे, तो वो पहले से सेम टू सेम है। कुछ भी कॉमन नहीं लेना चाहते तो फिर आप 1 कॉमन ले लें, कॉमन तो लेना पड़ेगा, के minus two is equal to zero, ठीक है बच्चों। अब एक ये पार्ट है और एक ये पार्ट है, ठीक है ना, और इन दोनों पार्ट्स के अंदर आप देख सकते हैं कि ये के माइनस टू वाली ब्रैकेट कॉमन है, तो पूरी की पूरी ब्रैकेट को ही कॉमन ले लेंगे। के माइनस टू की पूरी ब्रैकेट कॉमन लेने के बाद क्या बचेगा, ये बचेगा के यहाँ पर रह गया, और ये वाला प्लस, ये ब्रैकेट कॉमन जाने के बाद 1, ये आ गया इक्वल टू 0, ठीक है। अब दोनों को सेपरेटली आप इक्वल टू 0 करें, सो के माइनस टू इक्वल टू 0 करेंगे जब आप, तो आपको के की वैल्यू मिल जाएगी प्लस का 2, ठीक है। इसी तरह से, आ, के प्लस वन को इक्वल टू 0 करेंगे आप तो के की वैल्यू मिलेगी माइनस का 1। तो इस तरह से आपके पास जो के की दो वैल्यूज आ जाएंगी, के इज इक्वल टू 2 एंड के इज इक्वल टू माइनस का 1। क्वेश्चन नंबर 4 पे आ जाएं बच्चों। क्वेश्चन नंबर 4 के दो पार्ट्स हैं। सबसे पहले हम पार्ट 1 को सॉल्व करते हैं। कहा जा रहा है फाइंड पी, पी की वैल्यू फाइंड करो और साथ में एक कंडीशन दी हुई है, if roots of this equation differ by unity, अगर इस इक्वेशन के रूट्स में 1 का डिफरेंस है, यूनिटी का मतलब होता है 1, अगर इस इक्वेशन के रूट्स में 1 का डिफरेंस है तो आप पी की वैल्यू फाइंड करें। अब इस बात का क्या मतलब है कि रूट्स में 1 का डिफरेंस है, मतलब ये कि फ़र्ज़ कर लें कि अगर एक रूट आपके पास है 7, फिर दूसरा 6 हो सकता है, 6 और 7 में कितना डिफरेंस है, 1 का डिफरेंस है। अगर आप सपोज करें कि ये रूट आपका 5 है तो दूसरा 4 हो सकता है, 5 और 4 में कितना डिफरेंस है, 1 का डिफरेंस है। इसी रिस्पेक्ट से आप एक जनरल वैल्यू लेंगे कि अगर एक रूट आपके पास अल्फा है तो दूसरा रूट फिर आपके पास क्या हो सकता है, अल्फा माइनस वन, ठीक है, दूसरा रूट आपके पास ये हो सकता है। बात समझ गए? तो हम यही दो रूट जो है वो यहाँ पे सपोज करेंगे, let, let alpha and alpha minus one are roots ऑफ इक्वेशन, ठीक है। और वो इक्वेशन क्या है यहाँ पर हम लिख लेते हैं, वो इक्वेशन यहाँ पर लिखते हैं हम जी, x का square minus x plus p square is equal to zero. अब कुछ बच्चे यहाँ पर ये क्वेश्चन करते हैं कि सर हमने इस बार बीटा का जिक्र क्यों नहीं किया। हम ये भी तो लिख सकते थे कि अगर दो रूट में वन का डिफरेंस है तो हम ये भी लिख सकते थे कि alpha minus beta is equal to one, यानी अल्फा और बीटा में कितना डिफरेंस है, वन का डिफरेंस है, ठीक है, ये भी हम लिख सकते थे। लेकिन बच्चों याद रहे इसके अंदर अल्फा और बीटा दो वेरिएबल्स आ रहे हैं, इसके साथ इस क्वेश्चन को सॉल्व करना मुश्किल होगा। मैं अभी सॉल्व करते हुए भी आपको बताऊंगा, पहले इस मेथड से कराऊंगा, उसके बाद बताऊंगा कि हमने क्यों ये मेथड ड्रॉप किया, ताकि आपके पास लॉजिक हो, रीज़न हो, ठीक है। तो हमने इन दो वैल्यूज़ के साथ चलना है रूट्स की, ये वाली यूज़ नहीं कर रहे क्योंकि इसके अंदर दो अननोन वेरिएबल आ जाते हैं अल्फा और बीटा, और इसके अंदर सिर्फ एक अननोन यानी अल्फा आता है। तो एक अननोन को लेके हम बड़ी आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अभी सॉल्व करते हुए मैं साथ साथ कंपैरिजन में आपको बताता रहूँगा कि हमने क्यों ऐसा किया, ठीक है, ताकि हर स्टेप की आपके पास लॉजिक होनी चाहिए, हमने अगर ऐसा किया तो क्यों किया। अच्छा जी, तो इसको सॉल्व करने के लिए आपको पता है इस पूरी एक्सरसाइज के अंदर हम सम और प्रोडक्ट के जो फार्मूले हैं वही यूज़ करते हैं। तो उसके लिए ए बी सी की वैल्यू आपको निकालनी होती है। तो एक्स के स्क्वायर का जो कोफिशिएंट होता है वो ए होता है, कुछ भी नहीं तो वन है, यानी ए की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, वन आ गई। और एक्स का जो कोफिशिएंट होता है वो क्या होता है, बी होता है, ठीक है। तो कुछ भी नहीं तो मतलब यहाँ पर वन होगा, बी की वैल्यू आ गई माइनस का वन, और विदाउट एक्स जो है वो आपके पास क्या होगा, सी, यानी constant, C is equal to P का स्क्वायर, ठीक है। तो हमने क्या यूज करना है जी, सम ऑफ द सम का फार्मूला। एस सम को रिप्रेजेंट करता है, यानी पहला रूट है अल्फा और दूसरा रूट क्या होगा, अल्फा माइनस वन, इन दोनों का आपने सम लिया, पहला रूट ये दूसरा रूट, ठीक है, और इन दोनों का सम इज इक्वल टू क्या होगा जी हमारे पास, माइनस बी ओवर ए, ठीक है। ये फिर से बता दूं क्योंकि वो कहा जा रहा था क्वेश्चन के अंदर कि दोनों रूट्स में डिफरेंस कितना है, वन का। तो अगर एक रूट अल्फा लिया है तो दूसरा रूट क्या होगा, अल्फा माइनस वन, यानी इसमें और इसमें सिर्फ वन का डिफरेंस है, ये वाला इससे वन, अ, मतलब डिक्रीज है या वन कम है इससे, ठीक है। अच्छा, तो अब देखो ये बी ओवर ए की वैल्यूज पुट कर लेते हैं, माइनस बी, बी की वैल्यू आ गई माइनस वन और, अ, इसके अलावा ए की वैल्यू मेरे पास वन है, तो पता चला इसकी वैल्यू क्या मिलेगी मुझे, प्लस का वन, क्योंकि माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाता है, plus one by one is simply one. तो मैं कह सकता हूँ कि भाई alpha plus, uh, alpha minus one जो है वो इक्वल टू किसके है जी, वन के। अब अल्फा प्लस अल्फा क्या बन जाता है, टू अल्फा बन जाता है, और, uh, माइनस वन उधर जाके हो जाएगा प्लस का वन, वन प्लस वन, तो ये बन गया जी two alpha is equals to two. तो अल्फा की वैल्यू क्या आएगी, two divided by two means alpha is equal to one. ये एक इंपॉर्टेंट वैल्यू आ गई हमारे पास। अब हम प्रोडक्ट का फॉर्मूला लगाएंगे, प्रोडक्ट को हम पी से शो करते हैं। तो पहला रूट था हमारा अल्फा और दूसरा रूट था हमारा अल्फा माइनस का one and that is equal to क्या था, C over A. Product of the root किसके इक्वल होती है, सी ओवर ए की इक्वल होती है। तो एक आ गया हमारे पास सी और दूसरा आ गया हमारे पास ए, ठीक है। तो सी की क्या वैल्यू है यहाँ पर देख लेते हैं, पी स्क्वायर और ए की वैल्यू क्या है मेरे पास वन है, यहाँ पर मैं वन लिख दूंगा। तो बच्चों ये बन जाएगा जी alpha into alpha minus one is equals to P square.
अब ज़रा देखो, अगर हमें p की वैल्यू निकालनी है ना तो इसको सॉल्व करना पड़ेगा, यानी इसमें अल्फा की वैल्यू पुट करनी पड़ेगी। तो वो देखो हमें पहले से अल्फा की वैल्यू मिल गई है। अगर हम इसको वन वेरिएबल की बजाय दो वेरिएबल यानी अल्फा और बीटा दोनों को लेके चलते तो फिर जो प्रोडक्ट आपके पास बनती ना वो क्या बनती, alpha into beta is equals to P square. ठीक है, तो वहां पर आपको दो चीज़ों की वैल्यू पुट करनी पड़ती, अल्फा की वैल्यू भी और बीटा की वैल्यू भी, तो दो अननोन की वैल्यू फाइंड करनी पड़ती। मेथड थोड़ा सा उसका लेंथी हो सकता था, मुश्किल हो सकता था। इस वजह से हम एक वेरिएबल के साथ चलें, क्योंकि हमें आसानी से, अ, पता चल जाता है कि अगर एक रूट अल्फा है, क्योंकि दूसरे में वन का डिफरेंस है तो दूसरा फिर अल्फा माइनस वन होगा। तो अब इसमें सिर्फ एक अननोन है अल्फा, बीटा मौजूद नहीं है, तो आसानी से वैल्यू पुट कर सकते हैं इसकी आप और सॉल्व कर सकते हैं। अल्फा की वैल्यू अभी अभी हमने फाइंड की है, वो क्या है, वन है, तो यहाँ पे लिखूंगा one into one minus one is equals to P square. तो वन माइनस वन जीरो होता है, zero into something is zero, zero is equals to P square. तो पता चला कि भाई पी की फिर वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। बात समझ गए हो? तो इस तरह कितनी आसानी के साथ हमने सॉल्व कर लिया। बस यही एक रीज़न थी कि हमने बीटा को इन्वॉल्व नहीं किया, बीटा के बजाय हमने अल्फा माइनस वन किया यहाँ पर। बात समझ गए बच्चों? ओके, तो इस तरह से हमारे पास पी की वैल्यू जो है वो आसानी से हमने कैलकुलेट कर ली। पार्ट नंबर 2 पे आ जाएंगे, फाइंड पी। यहाँ पर भी आपको पी की ही वैल्यू फाइंड करनी है और कंडीशन क्या दी गई है, if roots of this given equation differ by 2। अगर इस इक्वेशन के रूट्स में 2 का डिफरेंस है तो फिर आप p की वैल्यू को फाइंड करो। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि अगर आपके पास लेट सपोज कि एक रूट है 8, तो फिर दूसरा क्या होगा 6। अब 6 और 8 में कितना डिफरेंस है, 2 का डिफरेंस है। अच्छा, अब अगर एक होगा 4 तो फिर दूसरा क्या होगा 2, 4 और 2 में कितना डिफरेंस है, 2 का डिफरेंस है। अगर एक होगा हमारे पास अल्फा तो फिर दूसरा क्या होगा अल्फा माइनस 2। तो ये हमारे पास फिर एक जनरल वैल्यूज आ जाती है कि अगर एक को हम अल्फा लेंगे तो दूसरे को हम अल्फा माइनस 2 लिखेंगे। बिल्कुल इसी तरह से जिस तरह हमने इससे पहले पार्ट में किया, ठीक है। यहाँ पर भी हमने बीटा के बजाय सिर्फ एक वेरिएबल को इन्वॉल्व किया ताकि हम आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें। हम यहाँ पर भी ऐसा लिख सकते थे कि हमारे पास, अ, अल्फा माइनस बीटा जो है वो 2 के इक्वल है। ऐसी कंडीशन बन सकती थी कि दोनों जो रूट्स हैं उनमें जो डिफरेंस है वो 2 के इक्वल है, तो डिफरेंस को माइनस से शो करते हैं, alpha minus beta is equal to 2। लेकिन ऐसा करने से हमारे पास अल्फा और बीटा दो वेरिएबल आ जाते हैं, तो फिर क्वेश्चन जो है वो हमारा थोड़ा सा लेंथी हो सकता था। इस वजह से हम इसको नहीं लेंगे, हम ये कंडीशन के साथ लेके चलेंगे। तो हम सपोज करेंगे let, let alpha and, uh, alpha minus 2 are roots of equation. और वो इक्वेशन क्या है यहाँ पर लिख लेते हैं हम। वो इक्वेशन है जी बच्चों हमारे पास x का square minus three x plus p minus two, p minus two दोनों, अ, कांस्टेंट टर्म है तो एक ब्रैकेट में कर लो, is equal to zero. अब अगेन मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर हमने सारे के सारे क्वेश्चन को सम और प्रोडक्ट के लिहाज से सॉल्व किया, उसके फार्मूले यूज़ करते हुए उसके लिए एबीसी की वैल्यू पता होनी चाहिए। तो सबसे पहले आप एबीसी की वैल्यू निकालो। एक्स के स्क्वायर का जो कोफिशिएंट होता है वो क्या होता है, आपके पास ए होता है। तो ए कुछ भी नहीं है यहाँ पर, तो वहाँ पर क्या होगा वन। एक्स के स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या हो गया वन, तो ए की वैल्यू आपको मिल गई वन। उसके बाद देखो बच्चों बी की वैल्यू, एक्स का जो, जो चीज़ मल्टीप्लाई हो रही थी वो बी होता है, है ना। एक्स के साथ माइनस थ्री मल्टीप्लाई हो रहा है तो बी की वैल्यू आ गई मेरे पास माइनस थ्री। इसी तरह से जो कांस्टेंट होता है वो सी होता है, तो कांस्टेंट ये है यानी विदाउट एक्स क्या है जी, c is equals to p minus two. ये हमारे पास तीन वैल्यूज आ गई ए बी और सी के, ठीक है जी। ओके, अब हमने सम और प्रोडक्ट के फॉर्मूले लगाने हैं, तो सम को हम एस से डिनोट करते हैं, और अगर एक रूट हमारा अल्फा है तो फिर दूसरा क्या होगा जी हमारे पास अल्फा माइनस टू, क्योंकि दोनों रूट्स में डिफरेंस कितना है, टू का डिफरेंस है। एक अल्फा है तो एक अल्फा से दो कम है, तो कितना फर्क हो गया इनमें, टू का डिफरेंस आ गया, समझ गए। इसीलिए हमने कहा कि अल्फा ये पहला रूट और ये हमारा दूसरा रूट, इन दोनों का सम, अब सम ऑफ द रूट किसके इक्वल होता है, माइनस बी ओवर ए के इक्वल होता है। तो यहाँ पर जो है वो बी की वैल्यू क्या है, यहाँ पे पुट कर देंगे। बी की वैल्यू है जी हमारे पास माइनस का थ्री, यहाँ पे लिखिए माइनस का थ्री, और ए की क्या वैल्यू है, ए की वैल्यू है जी हमारे पास वन, तो यहाँ पर लिखेंगे वन, माइनस इंटू माइनस क्या बन जाता है प्लस का थ्री, तो ये प्लस का थ्री हमारे पास आंसर आ गया, ठीक है। तो alpha plus alpha minus two is equals to three आ गया। अब एप्पल प्लस एप्पल क्या होता है, टू एप्पल, तो alpha plus alpha two alpha हो जाएगा, minus two is equals to three, ये माइनस टू उधर जाएगा प्लस हो जाएगा, two alpha is equals to three plus का टू, ये बन जाएगा two alpha is equals to five, और अल्फा की वैल्यू क्या आएगी फाइव डिवाइडेड बाय टू आ गई। बात समझ गए। इसी तरह से अब आपने क्या करना है जी, प्रोडक्ट का फॉर्मूला लगाना है। प्रोडक्ट के लिए क्या करेंगे जी, पहला रूट है हमारे पास अल्फा और दूसरा रूट क्या है जी हमारे पास, अ, अल्फा माइनस टू। तो प्रोडक्ट ऑफ द रूट के लिए क्या रिलेशन होता है हमारे पास, सी ओवर ए। तो यहाँ पे लिखिए आप सी डिवाइडेड बाय ए, यहाँ पर सी की क्या वैल्यू है वो पुट कर देते हैं। सी की वैल्यू है जी हमारे पास p minus two, p minus two, okay, और ए की क्या वैल्यू है मेरे पास वन है, तो यहाँ पर वन लिख देता हूँ। पता चला कि ये हमारे पास है जी पी माइनस टू, ठीक हो गया, क्योंकि इसको वन से डिवाइड करो तो वही चीज़ मिलेगी ना आपको। अब जरा देखिए यहाँ पे लिख लेते हैं जी alpha into alpha minus two is equals to p minus two. Okay बच्चों, अब आपने यहाँ पे अल्फा की वैल्यू पुट करनी है। अल्फा की वैल्यू क्या है जी हमारे पास फाइव बाई टू, यहाँ पर पुट कर देते हैं फाइव डिवाइडेड बाई टू, और यहाँ पर भी फाइव डिवाइडेड बाई टू, ये माइनस का टू आ गया और is equals to p minus two, right. अब देखो यहाँ पर इसका हम एलसीएम ले लेंगे, इसके अंदर कुछ टू के नीचे कुछ नहीं लिखा तो आप वन लिख सकते हैं। फाइव बाई टू को वैसे ही लिखो और इसका एलसीएम दो। अगर एलसीएम देना नहीं आता तो इसको इधर मल्टीप्लाई करो वन इंटू फाइव, 5, बीच में माइनस है तो माइनस लगाओ, इसको उधर 2 इंटू 2 4 बनता है और डिवाइडेड बाय नीचे वालों को आपस में 2 वन दा 2, ये ट्रिक है, ठीक है। And that is equals to P minus 2 आ गया। अब देखो 5 माइनस 4 करेंगे तो क्या मिलेगा, 1, 1 बाय 2, तो ये मिल गया आपको 5 बाय 2 और ब्रैकेट में आ गया आपके पास 1 बाय 2। तो ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं, 5 को 1 से मल्टीप्लाई करो, 2 को 2 से मल्टीप्लाई करो, यहाँ पे सॉल्व करते हैं इसको अभी। तो ये आ जाएगा जी 5 इंटू 1 5 आ जाएगा और डिवाइडेड बाय 2 इंटू 2 4 आ जाएगा, and that is equals to P minus 2। यहाँ पर भी लिखना चाहिए पी माइनस 2, ओके। तो यहाँ पर लिख दो पी माइनस 2। अब आप 2 को इधर ले आओ, 5 बाय 4 और ये इधर आके प्लस का 2 हो जाएगा, and that is equals to P. तो जिसके नीचे कुछ नहीं होता उसके नीचे 1 होता है। अगेन एलसीएम लो, अ, 1 इंटू 5 5, ये ट्रिक के साथ सॉल्व करूँ, 4 इंटू 2 8 होता है। जिसको एलसीएम देना आता है वेल एंड गुड, जिसको नहीं आता इसको उससे मल्टीप्लाई किया करो, इसको उससे मल्टीप्लाई किया करो नीचे वालों को आपस में, तो 4 1 द 4 and that is equals to P आ गया। ओके, अच्छा जी, अब क्या करना है जी आपने, अब आपने देखना है जी 5 प्लस 8 कितना होता है मेरे पास, 13, 13 डिवाइडेड बाय 4 इज इक्वल्स टू पी, तो ये मेरे पास पी की वैल्यू आ गई, P is equal to 13 by 4। Question number 5 पर आ जाए। क्वेश्चन नंबर 5 के बच्चों 3 पार्ट्स हैं और वन बाय वन इसको सॉल्व करते हैं। पार्ट नंबर 1 पे आ जाए, find the value of M, M की वैल्यू फाइंड करनी है। अब साथ में एक कंडीशन बता रहा है, इफ अगर roots of this equation satisfy this relation, अगर इस इक्वेशन के रूट्स इस रिलेशन को सेटिस्फाई करते हैं तो फिर आप एम की वैल्यू को फाइंड करें। ठीक है, तो हम सबसे पहले ये सपोज करेंगे, लेट करेंगे, let alpha and beta are roots of equation. ठीक है, इस इक्वेशन के रूट्स क्या हैं, अल्फा और बीटा। उस इक्वेशन को हम यहाँ पे लिख लेते हैं। वो इक्वेशन है जी हमारी x का स्क्वायर माइनस सेवन एक्स प्लस का थ्री एम माइनस का फाइव इज इक्वल टू ज़ीरो। ठीक है, अब क्योंकि इन क्वेश्चन को हम सिर्फ और सिर्फ ये, अ, sum of the roots and product of the root के फार्मूले से सॉल्व करते हैं, तो उसी रिस्पेक्ट से, अ, ए बी सी की वैल्यूज आपको कैलकुलेट करनी पड़ेंगी पहले। तो एक्स के स्क्वायर का जो कोफिशिएंट होता है वो क्या होता है, a, a is equals to 1। अगर यहाँ पे कुछ नहीं है तो यहाँ पर 1 होता है। उसी रिस्पेक्ट से एक्स का कोफिशिएंट बी होता है, तो b is equal to minus का 7, और ये विदाउट एक्स पूरी टर्म है तो इसको हम सी कहेंगे, c is equals to three M minus का 5। ये आ गया आपके पास ए बी सी की वैल्यू। ठीक है, अच्छा, तो सम ऑफ द रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स निकालेंगे हमेशा की तरह। सम ऑफ द रूट्स में क्या आएगा, अल्फा प्लस बीटा किसके इक्वल होता है, फॉर्मूला आप जानते हैं, minus b divided by a के।
और यहाँ पर लिख लीजिए बी की क्या वैल्यू है, बी की वैल्यू माइनस का सेवन, माइनस सेवन, और ए की क्या वैल्यू है, ए की वैल्यू मेरे पास वन है, माइनस इंटू माइनस क्या बन जाता है, प्लस सेवन बन गया, माइनस इंटू माइनस प्लस का सेवन डिवाइडेड बाय वन, सेवन ही रहेगा। तो पता चला कि भाई alpha plus beta is equal to seven है। ये आ गई हमारी इक्वेशन नंबर वन। मैं इसको ब्लू से लिखता हूँ ताकि आपको पता चले। ये आ गई इक्वेशन नंबर वन, समझ गए? ओके, अब आपको क्योंकि वैल्यू m की फाइंड करनी है, इसमें m नहीं आ रहा, प्रोडक्ट भी निकालिए। अब हम आते हैं प्रोडक्ट की तरफ, alpha into beta, product of the root, वो क्या होता है जी मेरे पास, सी ओवर ए के इक्वल, फार्मूले के मुताबिक, ठीक है। तो सी की क्या वैल्यू है यहाँ पर पुट कीजिए, सी की वैल्यू है थ्री एम माइनस का फाइव और ए की वैल्यू है मेरे पास वन। तो नीचे वन लिखो या ना लिखो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, मतलब कि अल्फ़ा इंटू बीटा जो है वो मेरे पास आ जाएगा थ्री एम माइनस फाइव का, ठीक है। तो यहाँ पर आपने वैल्यू किसकी फाइंड करनी है जी मेरे पास एम की, इसके अंदर एम आ रहा है, तो ये आ गई हमारी एक मेन इक्वेशन जिसके थ्रू हम एम फाइंड करेंगे। अब देखो सिंपल सी बात है, एम की वैल्यू कैलकुलेट करनी है ना, तो ये नंबर थ्री है, ये नंबर फाइव है, मगर ये दो अननोन है, अल्फा और बीटा दोनों अननोन है। जब तक आपको अल्फा और बीटा की वैल्यू नहीं मिलेगी ना, आप एम की वैल्यू फाइंड नहीं कर पाओगे। अब उसने क्या बताया, उसने कहा जी अल्फा बीटा इस इक्वेशन के रूट्स हैं और वो इस रिलेशन को सेटिस्फाई करते हैं, यानी इस रिलेशन को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सिंपल वर्ड में कहूँ, यानी आपके समझने के लिए इतना समझ लीजिए कि इस रिलेशन को हम इस्तेमाल कर सकते हैं for calculating the value of alpha and beta, ठीक है, बात समझ रहे हैं। अच्छा, लेकिन अब आप एक बात याद रखें, इस इक्वेशन को मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, ये इक्वेशन जो हमारे पास गिवन है, गिवन इक्वेशन, ठीक है, वो क्या है जी, थ्री अल्फा और प्लस का two beta is equals to क्या है जी, फोर। इसको मैं इक्वेशन नंबर थ्री कह देता हूँ। अच्छा, अब आपने यहाँ पर अल्फा और बीटा दोनों की वैल्यू फाइंड करनी है, और याद रहे आपने क्लास सेवन के मैथ में, ये सिक्स के मैथ में ये सीखा था कि अगर एक इक्वेशन में दो अननोन वेरिएबल्स आ जाते हैं जिनकी वैल्यू आपने कैलकुलेट करनी है, तो आपको वैसे ही एक और इक्वेशन चाहिए होती है। एक इक्वेशन से आप इसको सॉल्व नहीं कर सकते, मुख्तलिफ मेथड हैं, आप एक से वैल्यू लेके दूसरे में पुट कर दें, मोस्टली टीचर ऐसे कराते हैं, ठीक है। लेकिन उससे ज़्यादा आसान ये है कि आप इन इक्वेशन को, यानी एक जैसी इक्वेशन को ऐड करके एक वेरिएबल को ख़त्म कर दो, दूसरे की वैल्यू मिल जाएगी, फिर दूसरे वेरिएबल को ख़त्म कर दो, पहले की वैल्यू मिल जाएगी। और वो कैसे ख़त्म करते हैं, ऐड या सब्ट्रैक्ट करके, ठीक है। चलिए मैं बताता हूँ कैसे करेंगे, हम एक आसान तरीके से करेंगे इसको, ठीक है। ये आगे हमारे पास एक इक्वेशन, अल्फा बीटा दो अननोन वेरिएबल हैं। अब दो अननोन वेरिएबल हैं तो एक इक्वेशन और हमें चाहिए होगी, वो कहाँ से मिलेगी हमें, ये बनी हुई है alpha plus beta is equal to seven, इसी को इस्तेमाल कर लेते हैं। तो एक है alpha plus beta is equal to seven, दूसरी है three alpha plus two beta is equal to four. अब अगर हम इन दोनों को डायरेक्टली ऐड करें तो ना ही अल्फा कटिंग होगी ना ही बीटा की कटिंग होगी। लेकिन अगर हम ऐसा कर दें, अगर हम इस इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दें तो इसमें टू बीटा आ जाएगा, इसमें भी टू बीटा आ जाएगा। फिर माइनस करेंगे तो टू बीटा टू बीटा से कट जाएगा, बीटा चला जाएगा, फिर सिर्फ अल्फा रह जाएगा, उसकी वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। आप ऐसा भी कर सकते हैं, इसमें थ्री अल्फा है, इसमें अल्फा है, आप इस इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो क्या बन जाएगा, थ्री अल्फा plus three beta is equal to twenty one, तो थ्री अल्फा थ्री अल्फा सेम हो गए, माइनस करेंगे अल्फा खत्म हो जाएगा, आपकी चॉइस है। तो मैं आसान करता हूँ, यहाँ पर बीटा को ख़त्म करते हैं पहले हम। तो यहाँ पर टू बीटा है, इसमें टू बीटा बना के इससे माइनस कर लेंगे। तो हम ऐसा करते हैं कि भाई यहाँ पर लिखेंगे मल्टीप्लाई इक्वेशन 1 बाय 2, ठीक है। तो इक्वेशन 2 को हम जो है वो मल्टीप्लाई करते हैं and subtract, and subtract from equation 3, equation 3 से हम उसको सब्ट्रैक्ट कर लेंगे, सही है। अच्छा जी, तो अब देख लो ज़रा पहले ये इक्वेशन बनेगी क्या आपके पास। ये इक्वेशन बन जाएगी, इसको जब 2 से मल्टीप्लाई करोगे ये बन जाएगी 2 अल्फा, इसको 2 से मल्टीप्लाई करो 2 बीटा, इसको 2 से मल्टीप्लाई करो 14 बन गया, है ना। तो अब आपके पास ये इक्वेशन आ गई और इसके अंदर आप क्या करो जी, माइनस कर दो किसके साथ, इस इक्वेशन के साथ, जैसा कि हमने यहाँ पर लिखा है कि इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई करके इससे माइनस कर दो। तो अब हम माइनस करते हैं जी। पहली इक्वेशन हमारी ये लिखी हुई है जी, three alpha plus two beta is equals to four, और दूसरी इक्वेशन आ गई हमारे पास two alpha plus two beta is equals to fourteen. समझ गए हो? ओके, अब आपको करना है माइनस, तो माइनस करने के लिए क्या करते हैं जी, साइन चेंज करते हैं, इसका साइन माइनस, इसका साइन माइनस, इसका भी साइन माइनस, और आप यहाँ पे इसको कैलकुलेट कीजिए तो क्या वैल्यू मिलेगी जी आपको। देखिए 3 अल्फा में से 2 अल्फा गया तो क्या मिला, अल्फा, ये 2 बीटा 2 बीटा कट गए तो बीटा यहाँ पर क्या हो गया जी, 0 हो गया, ठीक है। तो अब ये प्लस का 4 ये माइनस का 14 तो माइनस का 10 आ गया। इस तरह से आपको अल्फा की वैल्यू मिल गई माइनस का 10। तो बच्चों ये बहुत ही आसान तरीका है, ठीक है। आपने अल्फा या बीटा दो, अ, वैल्यूज़ को सेम करना है, ठीक है। कोई भी नंबर हो सकता है, आपकी अपनी चॉइस है, क्वेश्चन को देख के आप मल्टीप्लाई करेंगे और दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे। देखो एक वेरिएबल खत्म हो गया, दूसरे की वैल्यू आपको मिल गई, ठीक है। अब अल्फा की वैल्यू मिल गई, इसको आप इस इक्वेशन में पुट करके बीटा की वैल्यू को भी कैलकुलेट कर सकते हैं और लंबी चौड़ी कैलकुलेशन से बच सकते हैं ताकि आपकी गलती ना हो, ठीक है। अब अल्फा की वैल्यू जो है ना वो हम पुट करेंगे, यहाँ पर मैं पहले लाइन निकाल लेता हूँ। For beta, for beta, beta की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए put value of, uh, alpha in equation number 1, ठीक है। मैं साथ साथ स्टेप्स लिख रहा हूं। तो इक्वेशन नंबर 1 मेरे पास है alpha plus beta is equals to 7। अब ज़रा पुट कीजिए इसके अंदर, अल्फा की जगह पे पुट कर देता हूँ जी माइनस का 10 plus beta is equal to 7, तो मुझे बीटा मिल गया, है ना। अब बीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी जी, 7, ये माइनस का 10 इधर आके प्लस का 10 हो जाएगा, so beta is equal to 17, तो ये मुझे बीटा की वैल्यू भी मिल गई। तो जो हमारा मेन मकसद था वो क्या था, एम की वैल्यू फाइंड करना। वो तब तक नहीं मिलेगी जब अल्फा और बीटा नहीं मिलेगा, दोनों आ गए, अल्फा भी आ गया बीटा भी आ गया। तो लंबी कैलकुलेशन की बजाय एक छोटे से स्टेप के थ्रू आप इसको कर सकते हैं, ठीक है।
अगर आप ये नहीं करना चाहते फिर आप क्या करोगे, यहाँ से अल्फा या बीटा की वैल्यू निकालोगे, जो सेकंड मेथड आपको बता रहा हूँ, अल्फा या बीटा की वैल्यू निकालोगे, वो दूसरी इक्वेशन में पुट करोगे इस वाली इक्वेशन में, ठीक है, और उसके बाद फिर आपको अल्फा मिलेगा, फिर बीटा मिलेगा, वो आप इस के अंदर पुट कर देंगे, ठीक है। तो पुट करेंगे जी, put values of, put values of alpha and beta in equation, कौन सी इक्वेशन में एम है, ये वाली 2, उसमें, तो उसमें अल्फा और बीटा की वैल्यू पुट कर दो। अल्फा की वैल्यू है जी मेरे पास माइनस का टेन, माइनस टेन, और बीटा की वैल्यू क्या है मेरे पास, बीटा की वैल्यू है मेरे पास, अ, 17, तो ये आ गया 17 इज इक्वल्स टू, यहाँ पर क्या है थ्री एम माइनस फाइव, तो लिखिए थ्री एम माइनस का फाइव, ओके। तो इनको मल्टीप्लाई करने से बन जाएगा मुझे minus one hundred and seventy is equal to three M, right. अब क्या करेंगे जी, आप माइनस का फाइव को इधर ले आएंगे, माइनस वन सेवेंटी, चले मैं इसको वन ही लिखता हूँ, वन सेवेंटी, और ये माइनस का फाइव इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और ये थ्री एम हो गया। अब इसमें से ये माइनस हो जाएगा तो मिलेगा minus one sixty five is equal to three M. M की वैल्यू निकालने के लिए थ्री से डिवाइड कर देंगे, minus one sixty five divided by three, तो कैलकुलेटर लीजिए फटाफट से, one sixty five divided by three करेंगे तो फिफ्टी फाइव मिलेगा आपको, माइनस का fifty five, minus fifty five is equals to M, ये आ गई आपके पास एम की वैल्यू, ठीक है बच्चों। सेकेंड पार्ट पे आ रहे हैं, find the value of M. Again M की वैल्यू फाइंड करनी है, इफ, अब कंडीशन बताएगा आपको, if roots of this equation satisfy this relation, अगर इस इक्वेशन के रूट्स इस रिलेशन को सेटिस्फाई करते हैं तो फिर आप एम की वैल्यू फाइंड करो। इसके रूट्स को हम लेट कर लेते हैं, let roots are alpha and beta, और वो इक्वेशन क्या है, इक्वेशन यहाँ लिख लेते हैं, एक्स का square plus seven x plus three M minus five is equal to zero, ठीक है। और आप जानते हैं इस क्वेश्चन को हम, अ, सम और प्रोडक्ट के फार्मूलों से सॉल्व करते हैं, तो ए बी सी की वैल्यू आपको चाहिए होगी, वो पहले से कैलकुलेट कर लेते हैं। तो एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट होता है वो ए होता है, कुछ भी नहीं तो वन है, ए की वैल्यू आपके पास वन आ गई। एक्स का कोफिशिएंट है वो बी होता है, कुछ, अ, यहाँ पे सेवन लिखा हुआ है तो बी की वैल्यू आ गई आपके पास सेवन, और विदाउट एक्स जो है वो ये पूरे का पूरी टर्म है, ये आपके पास कांस्टेंट होगी, c is equals to three M minus का फाइव आ गया, ठीक है। ये ए बी सी की वैल्यू आ गई आपके पास। तो उसी तरह से जिस तरह हमने पहले क्वेश्चन को सॉल्व किया इसी तरह सम और प्रोडक्ट के फॉर्मूले लगाएंगे। अल्फा प्लस बीटा हमारे पास सम होता है, माइनस बी ओवर ए और बी की क्या वैल्यू है सेवन माइनस और ए की वैल्यू क्या है वन। तो पता चला कि भाई अल्फ़ा प्लस बीटा जो है वो इक्वल टू माइनस सेवन होगा। नीचे वन लिखो या ना लिखो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। ये हमारी एक इक्वेशन नंबर वन आ गई है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन। अच्छा, दूसरी प्रोडक्ट के लिए तो अल्फ़ा इंटू बीटा हमारे पास किसके इक्वल होगा, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे अल्फ़ा और बीटा को, तो वो सी ओवर ए के इक्वल होता है। सी की क्या वैल्यू मेरे पास थ्री एम माइनस का फाइव है और ए की वैल्यू मेरे पास क्या है वन, तो नीचे वन लिखो ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता। Alpha into beta is equal to three m minus five आ गया, ठीक है बच्चों। अब आपको वैल्यू चाहिए एम की, और वो उस वक्त तक नहीं मिलेगी जब तक आपको अल्फ़ा और बीटा नहीं मिले। अब बच्चों आपको एम की वैल्यू फाइंड करने के लिए अल्फ़ा और बीटा की वैल्यू को कैलकुलेट करना पड़ेगा। अब उसने आपको कहा कि इस इक्वेशन के रूट्स यानी अल्फ़ा और बीटा इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करते हैं। अगर इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करते हैं तो इस इक्वेशन को इस्तेमाल किया जा सकता है for calculating the value of alpha and beta. Okay, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गिवन इक्वेशन। गिवन इक्वेशन क्या है हमारे पास, three alpha and minus two beta is equals to four. इसको इक्वेशन नंबर थ्री कह देंगे आप, राइट। ओके जी, अब आप देख लीजिए हमें अल्फ़ा और बीटा की वैल्यू निकाल के यहाँ पुट करनी है, तभी हमें एम की वैल्यू मिलेगी। और अल्फ़ा और बीटा इस इक्वेशन में पाए जा रहे हैं। अगर एक इक्वेशन के अंदर दो अननोन वेरिएबल आ जाएं तो आप उसको नहीं सॉल्व कर सकते, दोनों की वैल्यू फाइंड नहीं कर सकते जब तक आपको ऐसी ही एक और इक्वेशन ना दी जाए, यानी ऐसी इक्वेशन जिसमें अल्फ़ा और बीटा ऐड हो रही हो, सिमल्टेनियस इक्वेशन जिसे कहते हैं। तो देखो ये alpha plus beta is equal to minus seven, ये जो रिलेशन है ये इक्वेशन की फॉर्म में, ये बिल्कुल उसी तरह का नहीं जिस तरह का ये है। Alpha plus beta is equal to minus seven, इसमें भी अल्फा बीटा है और ऐड हो रही है, इसमें भी अल्फा बीटा है, ठीक है। तो इन दोनों को यूज़ करते हुए हम अल्फा और बीटा दोनों की वैल्यूज को कैलकुलेट कर सकते हैं। मैंने पहले भी बताया हमारे पास बहुत सारे मेथड होते हैं। हम एक इक्वेशन से अल्फ़ा या बीटा की वैल्यू निकाल के दूसरे में पुट कर देते हैं, जिससे आपको एक वैल्यू मिल जाती है। फिर आप उस वैल्यू को यहाँ पर पुट करके दूसरी वैल्यू भी निकाल लेते हैं। लेकिन सबसे आसान तरीका यह है कि आप इन इक्वेशन को ऐड सब्ट्रैक्ट करके एक वेरिएबल को एलिमिनेट कर दो, दूसरे की वैल्यू आपको आसानी से मिल जाती है। अब ज़रा सोचो <clears throat> इसके अंदर क्या है अल्फ़ा, इसमें थ्री अल्फ़ा है, इसमें है बीटा, इसमें क्या है हमारे पास टू बीटा है। अगर मैं इसको टू बीटा बना दूं और फिर इसमें ऐड कर दूं तो टू बीटा प्लस का टू बीटा माइनस का कट सकता है ना। तो मेरे यहाँ से माइंड में आया कि मैं इस इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई करता हूँ। मैथ्स हमें अलाउ करती है, आप कर सकते हैं, लेकिन दोनों तरफ मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ लिखूँगा <clears throat> Multiply equation 1 by 2, ठीक है। इक्वेशन 1 को आपने 2 से मल्टीप्लाई करना है एंड उसको आपने ऐड करना है इन इक्वेशन नंबर 3। 3 में ऐड कर लो, एक वैल्यू आपको कट जाएगी, दूसरी वैल्यू आपको मिल जाएगी, ठीक है ना। तो देखो जी, पहले मैं इसको लिख देता हूँ, ये वाली, ये क्या हो जाएगा मेरे पास, अ, 2 अल्फा हो जाएगा प्लस इसको 2 से मल्टीप्लाई किया 2 बीटा हो जाएगा, दोनों तरफ मल्टीप्लाई करना पड़ता है तो ये माइनस का 14 हो जाएगा, समझ गए। और उसको मैं ऐड करूँगा इसी इक्वेशन के साथ, ठीक है। तो नीचे क्या है जी, 3 अल्फा और माइनस 2 बीटा और इज इक्वल टू 4, ये आ गया। अब ज़रा देखो ऐसा करने से क्या हो गया, ये दोनों सेम टू सेम हो गए, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, ये कट जाएंगे आपस में, ठीक है। ये दोनों के दोनों यहाँ पर कट गए, तो 2 अल्फा प्लस 3 अल्फा क्या हो जाएगा मेरे पास, 5 अल्फा हो जाएगा। तो एक वेरिएबल खत्म हो गया, दूसरे की वैल्यू मिल जाएगी। माइनस का, अ, 14 और प्लस का 4 आ जाएगा माइनस का 10, तो अल्फा की वैल्यू क्या मिलेगी, माइनस टेन डिवाइडेड बाय फाइव। तो पता चला कि अल्फा जो है वो इक्वल टू क्या है, माइनस टू, फाइव वन द फाइव, फाइव टू द टेन, अल्फा इज इक्वल टू माइनस का 2 आ गया। एक वैल्यू आपको मिल गई, अब दूसरी वैल्यू चाहिए, आसान है। अब क्या करो, यहाँ से अल्फा की वैल्यू निकाल के इस इक्वेशन 1 में पुट कर दो। यहाँ पर मैं पहले लाइन लगा लेता हूँ, ये ऐसे, ठीक है। For beta, for beta put value of, of alpha in equation 1, equation 1 में पुट करो, ठीक है। तो बच्चों मेरे पास इक्वेशन 1 क्या है, आपको पता है alpha plus beta is equal to minus seven है, तो अल्फा की वैल्यू माइनस टू आ चुकी है, माइनस टू यहाँ लिख दीजिए, और प्लस का beta is equal to minus seven, minus two उधर जाकर प्लस हो जाएगा, माइनस सेवन और प्लस का 2, ये बन जाएगा माइनस का 5 इज इक्वल टू बीटा। तो ये मेरे पास बीटा की वैल्यू भी आ गई। अब हमने निकालनी थी वैल्यू एम की, उसके लिए अल्फा और बीटा चाहिए था, अल्फा भी मिल गया बीटा भी मिल गया, दोनों वैल्यूज पुट कर दो इस इक्वेशन के अंदर तो आपको आंसर मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, बात क्लियर हो गई? ओके जी। तो अब आप क्या करोगे जी, अ, put alpha and beta in equation, कौन सी वाली इक्वेशन में, इसको हमने नाम ही नहीं दिया, चलें इसको 2 का नाम दे देते हैं। ये इक्वेशन 2 है हमारी, ठीक है, इक्वेशन नंबर 2। इस इक्वेशन 2 में हमने ये वैल्यू पुट करनी है प्रोडक्ट वाली में, ठीक है। और वो क्या है, alpha into beta is equals to three m minus five, three m minus का फाइव। अल्फा की वैल्यू कितनी है, माइनस टू, यहाँ लिख देते हैं माइनस टू। बीटा की वैल्यू कितनी है, माइनस का five is equals to three m minus का फाइव, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, five to the ten and ten is equal to three m minus का फाइव। ये माइनस फाइव इधर आके प्लस हो जाएगा, ये बन गया fifteen is equals to three m, so m is equals to fifteen divided by three. तो, uh, five one the five, uh, sorry, three five the fifteen होगा, तो ये आ जाएगा आपके पास five is equals to m, तो एम की वैल्यू आपको मिल जाएगी यहाँ से 5।
पार्ट नंबर थ्री में भी अगेन हमने फाइंड करना है find the value of m. M की वैल्यू फाइंड करनी है, कंडीशन दी हुई है if roots of this equation satisfy this relation. अगर इस इक्वेशन के रूट्स इस रिलेशन को सेटिस्फाई करते हैं तो एम की वैल्यू फाइंड करें। ठीक है, तो हम सबसे पहले लेट करते हैं जिस तरह पहले किया था, let alpha and beta are roots of equation. वो इक्वेशन क्या यहाँ लिख लेते हैं, थ्री एक्स का square minus two x plus seven m plus two is equal to zero. ठीक है, और यहाँ पर हम इसको सॉल्व करते हैं सम और प्रोडक्ट के फार्मूलों के लिहाज से। उसके अंदर ए बी सी की वैल्यू इस्तेमाल होती है, इसलिए सबसे पहले आप ए बी सी की वैल्यू को फाइंड कर लिया करें। अब एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट होता है वो ए होता है, सब जानते हैं a is equal to three. X का जो कोफिशिएंट होता है वो होता है बी, यानी वेरिएबल का जो कांस्टेंट है वो क्या होता है बी, और b is equal to minus two. ठीक है, हमेशा याद रखें स्क्वायर ऑफ वेरिएबल का जो कोफिशिएंट होता है वो ए होता है, वेरिएबल का कोफिशिएंट जो होता है वो बी होता है, और विदाउट वेरिएबल यानी इसमें एक्स हमारा मेन वेरिएबल है वो मौजूद नहीं है तो ये कांस्टेंट है। C is equal to seven m plus two, ये आ गया हमारा कांस्टेंट। ठीक है, ए बी सी की वैल्यू। अब आपने सबसे पहले सम कैलकुलेट करना है, अल्फा प्लस बीटा फार्मूला लगाओ, minus b over a minus b divided by a. तो बी क्या है मेरे पास, माइनस का टू है, और ए की वैल्यू क्या है मेरे पास, थ्री है, तो माइनस इंटू माइनस प्लस बन जाता है टू डिवाइडेड बाय थ्री। ठीक है, तो मैं कह सकता हूँ कि भाई alpha plus beta is equals to two divided by three. अब ये नंबर अब फ्रैक्शन में आ गया, तो घबराना नहीं है कि फ्रैक्शन में आ गया आप क्या करेंगे, कैसे ऐड करेंगे। इसके नीचे थ्री है ना, इक्वेशन है, हमें इक्वेशन अलाउ करती है, जो दिल करता है मल्टीप्लाई करो, लेकिन दोनों तरफ। इधर भी थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री अल्फा, इधर भी थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री बीटा। ठीक है, इधर थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये थ्री थ्री से कट जाएगा तो ये टू आएगा। समझो, पूरी इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई करो, ये थ्री कट जाएगा, इनसे थ्री मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो three alpha plus three beta is equal to two, ये आ गई हमारे पास इक्वेशन नंबर वन। ठीक है, अच्छा अब प्रोडक्ट के लिए अल्फा इंटू बीटा किसके इक्वल होगा जी, हमारे पास सी ओवर ए के, सी डिवाइडेड बाय ए के इक्वल होता है। तो सी की क्या वैल्यू है, सी की वैल्यू है जी हमारे पास ये वाली सेवन एम प्लस टू। ठीक है, और ए की वैल्यू कितनी है मेरे पास, ए की वैल्यू है थ्री। तो इसका मतलब ये हुआ कि मेरे पास अल्फ़ा इंटू बीटा इक्वल है seven m plus two divided by three के। ये आ गई मेरी इक्वेशन नंबर टू। मुझे वैल्यू फाइंड करनी है एम की, और वो एम की वैल्यू पाई जा रही है इस इक्वेशन के अंदर। बात समझ रहे हो? तो एम की वैल्यू मुझे उसी सूरत मिलेगी जब मुझे अल्फा और बीटा की वैल्यू का पता होगा। यहाँ पर पुट करूंगा, फिर सॉल्व होकर मुझे एम की वैल्यू मिलेगी। जब तक अल्फा बीटा नहीं मिलेगा मैं सॉल्व नहीं कर सकता। ठीक है, तो उसने आपको एक एक्स्ट्रा इक्वेशन दी हुई है ये, और कहा है कि अल्फा और बीटा जो इस इक्वेशन के रूट्स हैं वो इसको सेटिस्फाई करते हैं। इसका मतलब ये कि अल्फा और बीटा की वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, ये सिंपल सी बात अपने माइंड में रखें। अगेन हम वही आसान वाला मेथड करेंगे, एडिशन मेथड। तो जो गिवन इक्वेशन है यहाँ पर लिख देते हैं, Given equation is seven alpha minus three beta, seven alpha minus three beta is equals to eighteen, ठीक है, इक्वेशन नंबर थ्री कह दो इसको, ठीक है ना। और अब आपको अल्फा और बीटा दोनों की वैल्यू फाइंड करनी है, और एक इक्वेशन में अगर दो वेरिएबल होते हैं तो आप उसको दोनों को कैलकुलेट नहीं कर सकते, आपको वैसे ही एक और इक्वेशन चाहिए होती है जिसको सिमल्टेनियस इक्वेशन कहते हैं, ठीक है। तो ज़रा ढूंढो कोई ऐसी इक्वेशन है जिसमें अल्फा और बीटा ऐड हो रहे हो। ये देखो अल्फा प्लस बीटा, ये वाली इक्वेशन जिसको हमने यहाँ पर मॉडिफाई करके यहाँ लिखा है, three alpha plus three beta is equal to two, ठीक है ना। तो इन दोनों इक्वेशन को ऐड करके देखो, कोई एक वेरिएबल आपने खत्म करना है। इसमें थ्री बीटा नजर आ रहा है, इसमें भी थ्री बीटा नजर आ रहा है, ये पॉजिटिव है ये नेगेटिव है। अगर आप इन दोनों इक्वेशन को ऐड करेंगे ना सिंपली, तो ऐड करने से ये बीटा वाली टर्म खत्म हो जाएगी, तो आपको अल्फा की वैल्यू मिल जाएगी। कितना आसान हो गया, ठीक है। तो आप लिख देंगे भाई एडिंग, एडिंग इक्वेशन, कौन सी वाली, इक्वेशन नंबर वन एंड थ्री, इन दोनों को ऐड कर लें। ऐड करने से मिलेगा जी आपको ये देखो जी seven alpha minus three beta is equals to eighteen, और यहाँ पर देखें तो थ्री अल्फा, थ्री अल्फा और प्लस का three beta is equal to क्या है जी मेरे पास टू, ठीक है, ये टू आ गया। इन दो मैं ऐड कर देता हूँ तो देखो ये minus three beta plus three beta आपस में कट गए, ऐसे कट गए, और ये सेवन अल्फा थ्री अल्फा कितना आ गया मेरे पास, टेन अल्फा हो गया, और इधर क्या हो गया जी ये मेरे पास ट्वेंटी हो गया। तो अल्फा की क्या वैल्यू होगी, टेन जाके डिवाइड हो जाएगा, alpha is equal to twenty divided by ten. तो पता चला कि अल्फा की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, टू आ गई। बात समझ गए हो? ओके। अब जब अल्फा की वैल्यू आ गई तो बीटा के निकालना कोई मसला नहीं है। यहाँ पर हम लाइन लगा लेते हैं पहले ऐसे रफ सी, ये लाइन आ गई हमारी। और for beta, for beta, beta के लिए क्या करेंगे, पुट अल्फा इन इक्वेशन, कौन सी अल्फा की वैल्यू किस इक्वेशन में पुट करनी है जी, हमने कौन सी वाली, कौन सी वाली, इसमें पुट, इसमें पुट कर देते हैं ये वाली में, ठीक है, इक्वेशन वन में, ठीक है। इक्वेशन वन क्या, three alpha three beta, three alpha plus three beta is equal to two है। तो अल्फा की क्या वैल्यू आई आपके पास, टू आई। तो three into two plus three beta is equal to two, तो थ्री इंटू टू क्या होता है, six, six plus three beta is equal to two. तो थ्री बीटा किसके इक्वल होगा, टू माइनस सिक्स के, सिक्स उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो टू माइनस सिक्स क्या बनेगा, माइनस का four is equal to three beta, है ना। तो बीटा की वैल्यू क्या आएगी, बीटा की वैल्यू आएगी minus four divided by three. तो आपको अल्फा और बीटा दोनों की वैल्यू मिल गई। तो हमारा जो प्रॉब्लम था वो क्या था, वो यहाँ पर कि अल्फा और बीटा की वैल्यू पता नहीं थी, हम एम की वैल्यू उस वक्त तक नहीं निकाल सकते जब तक हमें अल्फा बीटा की वैल्यू ना मिले, तो वो मिल गई, ठीक है। तो पुट करते हैं इस इक्वेशन नंबर टू के अंदर, Put value of alpha and beta in equation number, कौन सी वाली इक्वेशन है जी ये जिसमें m है 2, इक्वेशन नंबर 2 में, ठीक है। तो लिखते हैं यहाँ पर equation number 2, seven alpha, uh, sorry alpha into beta, alpha into beta is equals to seven m plus two, seven m plus two divided by three आ जाएगा, राइट। ओके जी, अब वैल्यूज पुट करते हैं जी। अल्फा किसके इक्वल था, 2 के, तो यहाँ पर लिख लेते हैं जी हम 2, और बीटा किसके इक्वल है जी, माइनस फोर बाई थ्री के, माइनस फोर डिवाइडेड बाई थ्री के, and that is equal to seven m plus two divided by three. अब ये मल्टीप्लाई होगा तो क्या बनेगा, minus eight by three, minus eight divided by three is equal to seven m plus two divided by three. इधर भी 3 है उधर भी 3 है, डायरेक्ट भी काट सकते हैं, वरना ये 3 इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा और इस 3 से काट जाएगा, ठीक है। मैं डायरेक्ट काट रहा हूँ यहाँ पर, आप अगर नहीं करना चाहते तो ये 3 डिवाइड हो रहा है, इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो 3 3 से कट जाएगा। Minus eight is equal to seven m plus two आ गया, ठीक है। अब हम इसको यहाँ सॉल्व कर लेते हैं इसे, तो माइनस एट को लिखिए यहाँ पर, minus eight and that is equal to seven m plus two, seven m plus का टू, तो प्लस टू इधर आके क्या हो जाएगा, माइनस, माइनस एट और माइनस का टू, माइनस का क्या बन गया हमारे पास 10, ठीक है, and that is equal to seven m. मुझे चाहिए वैल्यू एम की, सेवन डिवाइड हो जाएगा, minus ten divided by seven, that is the value of m. Question number 6 पे आ जाए। क्वेश्चन नंबर 6 के भी दो पार्ट्स हैं बच्चों। कहा जा रहा है find the value of m, m की वैल्यू फाइंड करो if sum and product of the roots of following equation is equal to lambda. ये जो इक्वेशंस हैं इनके रूट्स का सम भी इक्वल टू लैम्डा है और इनके रूट्स का प्रोडक्ट भी इक्वल टू लैम्डा है, तो फिर आप वैल्यू फाइंड करो एम की। तो ये कंडीशन को आप इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो सबसे पहले आप, अ, सॉल्व करेंगे पार्ट 1 को, ठीक है। पार्ट 1 की इक्वेशन जो है वो यहाँ पे आप लिख सकते हैं two m plus three into x का square plus seven m minus five into x और प्लस का थ्री एम माइनस का टेन इज इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। तो क्योंकि यहाँ पर हमें, अ, सम और प्रोडक्ट के फॉर्मूले निकालने हैं, इसलिए हम पहले ए बी सी की वैल्यूज़ निकालेंगे। तो एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट होता है वो आपके पास ए होता है, तो पता चला ए इज इक्वल टू है जी टू एम प्लस थ्री, ठीक है। और एक्स का जो कोफिशिएंट यानी एक्स के साथ मल्टीप्लाई होने वाला बी होता है, b is equal to seven m minus का फाइव, और जो कांस्टेंट यानी विदाउट एक्स होगा वो सी के इक्वल थ्री एम माइनस का टेन, ठीक है। तो आपको ए बी और सी की वैल्यूज मिल जाएंगी, समझ गए? ओके जी। तो अब आपने क्या करना है, कंडीशन जो उसने बताई है उसको अप्लाई करना है। सम ऑफ द रूट्स निकालो पहले। सम ऑफ द रूट्स को हम किससे शो करते हैं, अल्फा प्लस बीटा, वो किसके इक्वल होता है, माइनस बी ओवर ए। तो माइनस बी, बी की क्या वैल्यू है, सेवन एम माइनस का फाइव, ठीक है। ए की क्या वैल्यू है, ए की वैल्यू है जी टू एम प्लस का थ्री। बात समझ गए? ओके, तो देखो यहाँ पर आपके पास जो सम आ जाता है यानी अल्फ़ा प्लस बीटा वो इक्वल आ जाता है minus seven m minus five divided by two m plus का थ्री। इसको हम इक्वल कर देंगे, that is equals to lambda, that is equation number one, क्योंकि उसने खुद कहा कि सम और प्रोडक्ट दोनों किसके इक्वल है, लैम्डा के इक्वल है। इसको हमने लैम्डा के इक्वल सपोज कर लिया, ठीक है। अच्छा, फिर प्रोडक्ट की तरफ आते हैं, अल्फा इंटू बीटा किसके इक्वल होता है, सी ओवर ए के इक्वल होता है। तो सी की क्या वैल्यू है, सी की वैल्यू है जी हमारे पास ये three m minus ten, three m minus का टेन, ठीक है। और ए की वैल्यू क्या है मेरे पास, टू एम प्लस का थ्री। इसको भी आप इक्वल टू लैम्डा ले लेंगे, दैट इज इक्वेशन नंबर 2। अब क्योंकि सम ऑफ द रूट और प्रोडक्ट ऑफ द रूट दोनों इक्वल टू लैम्डा है, अब ज़रा गौर कीजिए, लैम्डा इसके भी इक्वल है, लैम्डा इसके भी इक्वल है, इसका मतलब ये दोनों आपस में फिर इक्वल हैं, ठीक है। तो आप लिखेंगे जी कंपेयरिंग इक्वेशन नंबर 1 एंड 2, ठीक है, लैम्डा इसके भी इक्वल, लैम्डा इसके भी इक्वल, तो ये दोनों फिर आपस में इक्वल होंगी। सो माइनस सेवन एम माइनस का five divided by two m plus three is equals to, यहाँ पे लिखेंगे ये वाली three m minus ten divided by two m plus का थ्री। इन दोनों के डिनोमिनेटर एक जैसे हैं, दोनों तरफ से कट सकते हैं, या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं ये पूरा डिनोमिनेटर जो इधर डिवाइड हो रहा है इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा और इससे कट जाएगा। मैं इसको डायरेक्टली काट रहा हूँ, ठीक है, ऐसे मैंने डायरेक्टली दोनों तरफ से इसको काट दिया। इधर बचेगा आपके पास माइनस, सेवन, एम माइनस फाइव, इधर बचेगा थ्री एम माइनस का टेन। बाहर माइनस है ना, जब ये ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो ये इससे मल्टीप्लाई होगा, ये बन जाएगा माइनस का सेवन एम और प्लस का फाइव, साइन चेंज हो जाएंगे, और ये हो जाएगा जी आपके पास थ्री एम माइनस का टेन, राइट। अब हम क्या करते हैं, माइनस सेवन को उधर ले जाते हैं, हो जाएगा प्लस का सेवन, सेवन एम और ये प्लस का थ्री एम। इस माइनस टेन को इधर ले आओ, फाइव इधर पहले से था और ये इधर आके टेन प्लस का हो गया, ये बन जाएगा जी हमारे पास, अ, ten m is equals to fifteen. तो एम की वैल्यू क्या आई, फिफ्टीन डिवाइडेड बाय टेन, सही है। तो आप देखें फाइव टू द टेन और फाइव थ्री द फिफ्टीन, तो पता चला कि भाई एम की जो वैल्यू है वो है जी थ्री डिवाइडेड बाय टू, ठीक है बच्चों। ये आ गया आपके पास एम की वैल्यू। बिल्कुल इसी तरह से अब आपने इसका पार्ट टू भी करना है, मैं यहीं पे सॉल्व कर देता हूँ। एक लाइन लगा लेते हैं यहाँ पे हम ऐसे। अब देखो हम इस इक्वेशन को अब सॉल्व करेंगे। इक्वेशन मैं यहाँ पे लिखता हूँ फोर एक्स का square minus three plus five m और साथ में एक्स आ जाएगा, फिर minus nine m minus seventeen is equal to zero, ठीक है। तो सम और प्रोडक्ट के फार्मूले आपने लगाने हैं, तो ए बी सी की वैल्यू को पहले कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्स के स्क्वायर का जो कोफिशिएंट होता है वो ए होता है, ए इज इक्वल्स टू आ गया फोर, और एक्स का जो कोफिशिएंट होता है वो बी होता है, so b is equals to minus three plus five m की ब्रैकेट आ जाएगी। और इसी तरह जो कांस्टेंट होता है यानी विदाउट वेरिएबल, वेरिएबल हमारा यहाँ पर एक्स है तो उसको हम कांस्टेंट कहेंगे, ठीक है। C is equals to minus nine m minus seventeen वाली ब्रैकेट, ठीक है, ओके जी। अब आपने सम ऑफ द रूट्स का फॉर्मूला लगाना है, अल्फा प्लस बीटा किसके इक्वल होता है, minus b divided by a के। तो माइनस, अब बी की क्या वैल्यू है, ठीक है, मेरे पास बी की वैल्यू ये है, एक ये माइनस और एक ये माइनस जो आया, ठीक है, थ्री इसका अपना minus three plus five m, ठीक है, और डिवाइडेड बाय ए की वैल्यू क्या आएगी, फोर, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये मिल जाएगा आपको three plus five m divided by four, ठीक है ना, ये आ गया आपके पास सम। अब क्योंकि क्वेश्चन में कहा जा रहा है सम ऑफ द रूट और प्रोडक्ट ऑफ द रूट दोनों इक्वल टू लैम्डा हैं, तो आप इसको इक्वल कर दीजिए लैम्डा के, ठीक है, that is your equation number one आ गई, ठीक है। इसी तरह से प्रोडक्ट की बात करेंगे, अल्फा इंटू बीटा हमारे पास इक्वल होता है सी ओवर ए के, तो सी की क्या वैल्यू है, सी की वैल्यू है जी minus nine m minus seventeen divided by a की वैल्यू फोर है, ठीक है। तो ये बन जाएगी जी आपके पास बिल्कुल उसी तरह से minus nine m minus seventeen divided by four, इसको भी आप इक्वल कर दें लैम्डा के, ठीक है। मैंने एक बार दोबारा लिख दिया इसको, चलें इसको इक्वेशन टू बोल देंगे, ठीक है। अब ज़रा देखो, ये सम की वैल्यू आई, इसको इक्वल टू लैम्डा रखा, ये प्रोडक्ट की वैल्यू आई, इसको भी इक्वल टू लैम्डा रखा। According to the condition of question, sum of the roots and product of the root दोनों किसके इक्वल है जी, लैम्डा के इक्वल है। तो अगर लैम्डा इसके भी इक्वल है, लैम्डा इसके भी इक्वल है, तो फिर ये दोनों आपस में भी इक्वल होने चाहिए, ठीक है। तो इधर लिखेंगे जी कंपेयरिंग इक्वेशन 1 एंड 2, 1 और 2 कंपेयर कर रहे हैं, तो इधर लिखा जी हमने three plus five m divided by four is equals to minus nine m minus seventeen और डिवाइडेड बाय क्या कर देंगे, फोर कर देंगे, ठीक है। अब अच्छा है कि आप दोनों तरफ फोर से मल्टीप्लाई कर लो उसको, ठीक है ना। तो मैं इधर लिख दूँ जी थ्री प्लस फाइव एम और डिवाइडेड बाय फोर, इधर मल्टीप्लाई बाय फोर कर देता हूँ, दोनों तरफ करता हूँ ताकि फोर कैंसिल हो जाएंगे। Minus nine m minus seventeen divided by four multiply by four, तो फोर फोर से गया, फोर फोर से गया, आपको क्या मिला, थ्री प्लस फाइव एम मिला इधर से। इधर माइनस को मल्टीप्लाई करें नाइन के साथ तो माइनस नाइन का एम बन जाएगा, माइनस को माइनस सेवनटीन से मल्टीप्लाई करोगे तो प्लस का सेवनटीन बन जाएगा, ठीक है ना। अब क्या करोगे जी, ये लिखा है इधर फाइव का एम, ये इधर आके प्लस का नाइन एम हो जाएगा, ठीक है, ये प्लस का थ्री उधर आके माइनस हो जाएगा, तो सेवनटीन माइनस थ्री क्या बन जाएगा, फोर्टीन बन जाएगा। तो नाइन प्लस फाइव क्या बन जाएगा, फोर्टीन बन जाएगा। ठीक है, तो आपको चाहिए वैल्यू एम की, तो फोर्टीन डिवाइडेड बाय फोर्टीन करेंगे तो एम की वैल्यू आपको मिलेगी वन। तो पता चला कि भाई आपका जो एम है जिसको आप कैलकुलेट करने जा रहे थे वो इक्वल्स टू वन है। ठीक है बच्चों, तो ये था हमारा आज का लेक्चर। अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है या किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन के अंदर आप ज़रूर पूछ सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।